हेलो इस्ट्रेंट्स तो आज मैथकेम के पेपर नंबर 16 के पेपर का सोलुशन करेंगे जिसे टोपिक है इंडेफिनेट इंडिग्रेशन ओके तो फिर्स्ट कोश्चन देखते हैं अपने तो इंटिग्रेशन ऑफ इसका इंटिग्रेशन पूछा है तो देखें अब इसका इंटिग्रेशन करते हैं तो इसको इस तरीके से लिख लेते हैं code inverse e raised power x e raised power minus x dx इसको मैं फिर्स्ट फंक्शन ले लेता हूं इसको second function so first function integration of second function e raised power minus x का function so code inverse x का derivative minus one upon one plus x square तो इसका क्या बनेगा आपके पास है one upon minus one upon one plus e raised power two x into derivative of e raised power x e raised power x okay इसका integration आपके पास में क्या आएगा minus e raised power minus x dx तो यह आपके पास में इधर इता one बन गया तो यह माइनस कही रहा आपके पास में माइनस e raised power minus x code inverse e raised power x three minus so dx upon e raised power two x plus one okay अब इसको e raised power x को t put कर लो यहां पर इस integration को करने के लिए तो e raised वा तो इसका e raised power x dx dt so dx is equal to here we have dt upon t so e raised power x को t put कर देंगे दोबार तो इस इस इडिटी अपन दी तो आपके पास में integration किस फॉर्म में बन गया यह so this will be minus cot inverse e raised power x upon e raised power x minus इसका इसका किस फॉर्म में आया है so dt upon t t square plus one ओके तो इसका अपने देखो partial fraction से partial fraction से करोगे तो माइनस cot inverse e raised power x upon e raised power x minus इसके जो partial fraction बनते है one upon t minus one upon t square plus one dt इस फॉर्म में आएगा तो अब इदर इसका माइनस cot inverse e raised power x upon e key power x तो इदर T इसको देखो अगर अपने इसको simplify करें इदर यहां पर T आएगा तो इसका देखो यह partial fraction बन गया इसका डेरिवेटी बना लोग यह बन गया माइनस लॉग टी लॉग टी मोडलस तो इसमें प्लस का वर अपॉन टू एर भी है कि इसका इंटिग्रेशन 2T upon t square plus one dt ओके इसका डेरिवेटी बढ़ा एंगरेटर में तो वट भी है है और इसमें minus court inverse e raised power x upon e raised power x तो t की value कितनी आपके पास में t is here we have e raised power x तो इसका x मनेगा minus x ओके तो यह आपके पास है 1 upon 2 log t square plus one plus c तो t टी की value रखेंगे तो finally यह किस form में आ जाएगा आपके पास है 1 upon 2 log e raised to power 2 x plus 1 minus cot inverse e raised to power x upon e raised to power x minus x plus c. So, this is the answer to this integration. So, which option is correct here? So, we have, so 1 upon 2 log e raised to power 2 x plus 1 minus cot inverse e raised to power x e x minus x. So, third option is the correct answer, ok. So, third option is the correct. So, next question. So, second question mein e raised to power 10 theta sec theta minus sin theta d theta equals. So, if you will tell us the integration which is equal? So, let's see, e raised to power 10th theta sec theta minus sin theta d theta, ok. So, let's see, we will make this integration here. If you will make two integrals, the तो एरेश पर 10 थीटा अब इसमें दो फॉर्स्ट और सेकंड इंटिग्रल में आपके पास में एक टम सेम है एरेश पर 10 थीटा दोनों में सेम है तो आपने एक पार्ट का इस इंटिग्रेशन बाई पार्ट कर लेते हैं हैं यहां कि लिए तो इसको अपने लेका फ리ц फंक्शन लेट कर लेते हैं इसको सेंट फंक्शन ट लेते हैं तो तो देखो इस इन्टीечьल को वैसे रहां है तो उस हमाई रिजिचन थीटा है I Chatheta data so what is the integration of scientia तो माइस को शीन तङज किeous सब्लस का यहां से इसका रिच्पार थेटा तो माइनस का को सिटा आज है कह ली मौए N penso दिगेशन उप मैलथ सेकर स्थे पॉस्टफ फंक्चन इसका डोजिओ अगर सब्सक्राइब तो यह माइनस प्लस का होगा तो यह प्लस क्या हो जाएगा इस से माइनस का हो जाएगा तो अब आपके पास में देखो ईरेश पार टैन थीटा सब्सक्राइब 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 तो नेक्स कुश्चिन के आपके पास में है इंटीग्रेशन इसका इसका इंटीग्रेशन पूजा है तो देखें अब इसमें 1-7x1-7dx यह अब का थर्ड कोशन है तो इसको देखो अलग-अलग करें तो अलग-अलग करेंगे तो क्या आएगा आपके पास में 1-1-1-7 पर 7 मायनस इधर x-ray पर 7 एच वन प्लस x-ray पर 7 इस पॉर्म में आगा है तो इसको देखो आपने बाई पार्चल फ्रेक्शन इसके अगर पार्चल फ्रेक्शन करते हैं तो देखो आप इसको इस तरीके से लिखेंगे वन अपन एकस एक्स रह पर 6 एक्स सेवन प्लस ओके अगर आप इसको मैंटिपले करें तो आपके पास में दो यह बनेगा तो अब इदर देखो इसमें एक्स रिश्ड पार शिक्स आगया x रेज पर 6 एक्सरेश पर 7 प्लस 1 अब सिसका डेरिमेटि बना लो यहां पर तो यहां पर 7 और 1 upon 7 अपन तो सेम में भी वैसा ही आपके पास में तो यह किस फॉर में आ जाएगा तो वन अपन एक्स ली एक्स माइनस यह दोनों सेम बन गए तो वन अपन 7 7 x raise power 6 x raise power 7 plus 1 1 upon 7 7 x raise power 6 upon x raise power 7 plus 1 तो बोट हर सेम तो यहां से आपके पास में log of modulus x minus तो यह 2 here we have numerator numerator में आपके पास में derivative पढ़ा किसका denominator का ओके तो आपके पास में सीधा इसको क्या लिखो कि माइनस 2 upon 7 log of modulus of x raise power 7 plus 1 plus c okay so answer to this question we have so answer to this question we have fourth option okay so a log of modulus of x minus 2 upon 7 log of 1 plus modulus of log 1 plus x raise power 7 plus c तो next question तो next question में आपके पास में log of modulus x upon x plus upon में x 100 फिरके 1 plus log of modulus x dx तो इसकी value तो इसका integration बताना है है तो देखो आप simple क्या करेंगे इसमें देखें तो कुशन क्या था लॉग of modulus x upon x अंडूट में 1 plus log of modulus x dx अब इसमें देखो log of modulus x को t put करो इसको t put किया तो इसका है तो अब इसमें one add करें one add करें और one is subject कर दें तो क्या आएगा है तो इस इस अंडूट वन ब्लस टी डीटी तो फाइनल यह integration क्या बन गया one plus t और माइनस तो अंडूट में यह क्या है वन माइन वन प्लस टी डिश पार क्या माइनस वन अपन टू डीटी इस पॉरम में लिग दिया तो इसका यह प्लस टी तो आपके पास में वन प्लस टी रह गया वन प्लस टी अपन ट्री माइनस वन इस पॉरम में आएगा तो इस वे प्लस C तो इदर इसका लस्यम लेलिया तो 2 अपन 3 तो अंडूट में 1 अपन टी तो here we have t minus 2 plus c so put the value of t t is here be log of modulus x so 2 upon 3 2 upon 3 1 plus log of modulus x and this is log of modulus x minus 2 plus c okay so we have so answer to this question then let's see d so this question is the correct answer so here we have okay next question so next question i have got three x ratio of four minus one upon x ratio of four plus x plus one whole square तो इसका integration आपको बताना भी किसके एकुल है ओके तो देखो यह question में simple 3 x ratio of four minus one upon x ratio of four plus x plus one whole square तो यहां से अपने क्या x common ले लो numerator से मतलब denominator से we take out the x common इस bracket से तो आपके पास में किस पॉम में आएगा 3 x ratio of four minus one so this is x square x square हो गया तो यह आपके पास में x common निकाला था तो x q plus one plus one upon x whole square so this we have finally three x square minus one upon x square dx so x q plus one plus one upon x whole square अगर आप इसका derivative देखें इस derivative x q plus one plus one upon x का derivative आपके पास में three x square minus one upon x square है okay तो इसको अपने t put करते हैं जैसे इसको t put किया आपने तो आपके पास में क्या आएगा इसका है so three x square minus one upon x square dx or dt इस पूर में आ गया तो यह finally integration क्या बन गया आपके पास में dt upon t square okay तो अब इसको आपने इसका integration क्या आएगा minus one upon t plus c so t की value रखेंगे यहां पर रखा तो t की value अपने पास में क्या है so this we have simply this is all equal to so x is ka ऊपर आएगा आपके पास में okay so minus x upon x ratio of four plus x plus one this moment में आएगा so answer to this question we have plus c second one okay next question so next question में देखो x ratio of four plus one upon x x square plus one whole square dx इसका integration so this is equal to what a log of modulus x plus b upon one plus x square so simply you have to tell here the value of a and b a or b ki value बतानी आपको where c is the constant of integration तो देखो अब इसमें x ratio of four plus one upon x x square plus one whole square है ठीक है हम इसमें क्या करते हैं इसका perfect square बनाते है x square plus one इसको perfect square ऐसा x square plus one whole square जैसा तो देखो इसमें क्या करेंगे एक्स की पार four plus two x square plus one minus two x square ओके x x square plus one whole square तो मैंने इसके प्लस one whole square d x इस पूर में आगे ठीक है यह कैंसल हो गया सो इस लॉग ऑफ मोडलास x इस पूर में है हम देखो इसका आपके पास में डेरिवेटिव यहां पे पढ़ा है तो आपके पास में है तो देखो इसको क्या करेंगे सिंपल तो इसका डेरिवेटिव इसको इस तरीके से देखो एक्सके एर प्लस one whole इश्वा माइनस two into two x dx fx रिच्पार एं इंटो f-dash x fx रिच्पार एं प्लस one upon n plus one wola formula लग जाएगा इसमें so log of modulus x we have so this will be so plus ka जाएगा plus one upon x square plus one plus c okay now you have to compare this integration with this so what is the a a is equal to one and b is equal to one so we have a is equal to one and b is equal to one so which option is correct here so sixth option is the correct here so seventh question में देखो हाई integration is integral is here x log x plus hundred one plus x square upon hundred one plus x square clear है इसका integration बताना है है तो तो देखो अब इसका integration के लिए एक्स लॉग एक्स लॉग एक्स प्लस अंडूट वन प्लस x square अपोन अंडूट one plus x square x okay तो देखो अब इसमें फर्स्ट फंक्शन और सेंड फंक्शन इंटिग्रेटिंग्रेटिंग बाइपार्ट्स करेंगे तो देखो इसको अपने क्या है सेकेंड फंक्शन लेट कर लो और इसको फिर्स्ट फंक्शन और सो भी है इंटिग्रेशन क्या आएगा आपके पास में लॉग और एक्स प्लस अंडूट x square 1 plus x square ओके और इधर देखो आप क्या करेंगे इसमें 1 plus x square पावर कितनी माइनस 1 upon 2 into x इसका डेरिवेटी बना ले तो इसका डेरिवेटी यहां पे 2x हो जाएगा ठीक है तो अपन में 2 को कि माइनस माइनस डेरिवेटीव फिर्स्ट फंक्शन सो डेरिवेटीव लॉग और एक्स प्लस अंडूट 1 plus x square तो इसका क्या बनेगा आपके पास में एक्स प्लस अंडूट 1 plus x square तो इंटु में यह आपके पास में 1 प्लस यहां पे 2x अपन 1 प्लस अंडूट में 2 यहां पे तो 1 plus 2x अपन 200 1 plus x square तो इंटु में आपके पास में integration of that the same way procedure रहेगा इसमें देखो so 1 plus 1 plus x square रिष्ट पावर minus 1 upon 2 into 2x dx ओके इसका 1 upon 2 तो आपको इधर लगा देते हैं बाहर इस तरीके से आएगा तो इसका आपके पास में सीधा ही क्या हुआ लॉग ओफ एक्स प्लस अंडूट 1 plus x square upon 2 तो इसका मतलब integration इसका क्या आएगा 1 plus x square पॉलिष्पा 1 upon 2 upon में 1 upon 2 तो यह 2 से 2 cancel हो जाएगा आपके पास ठीक है ऐसे फिर इदर देखो आपके पास में यह 2 से 2 कैंसल होगा तो इसका 1 plus तो इसका सेम वही फिर आपके पास में माइनस किस पॉर्म में आ गया यह तो अंडूट 1 plus x square plus x यह इसके साथ में cancel हो जाएगा तो यहां से आपके पास में सीधा ही क्या आएगा 1 plus x square 1 upon undo 1 plus x square इदर से फिर आपके पास में वहीं अंडूट में 1 plus x square 2x इसका 1 upon 2 2 upon 2 आएगा यह इस तरीके से तो यह cancel हो गया तो यहां से simple आपको x मिला so what is the its integration we have log of x plus undo 1 plus x square into में यहां पे 1 plus x square और minus x plus c so here we have so which option is correct so log first option देखो 1 undo 1 plus x square log of x plus undo 1 plus x square minus x plus c so first option is we have correct correct answer so next question so a variable a differentiable function so next question a differentiable function satisfy the 3 f square x f dash x is equal to 2 x so given that the f 2 is equal to 1 then value of f 3 so here we have the derivative of f x into way so you integrate so integrating both sides so 3 f x whole square and f dash x dx here we have 2 x dx integrate कर दिया दोनों तरफ यहां से इसका देखो derivative of f x is here so इसका integration क्या हुआ आपके पास में f x whole q upon 3 okay इदर 2 x square upon 2 plus c यह cancel होगे आपके पास में now for the value of c c की value के लिए आपको गीवन है देखो f 2 is equal to कितना दे रहा 1 so f 2 यहां पर x is equal to 2 डालो x is equal to 2 डाला तो आपके पास में this is so here we have 4 plus c okay this we have 1 यह 1 आगे आपके पास में so c is equal to minus 3 okay so what is the f x f x आपके पास में f x cube क्या हुआ आपके पास में f x cube so we have x square minus 3 okay so put the value of x here so we have to find out the value of f 3 so x is equal to 3 रखा यहां पर f 3 whole cube and here we have 3 square minus 3 this is 6 so f 3 is nothing this is the cube root of 6 okay so this option is correct here so second option the next question the next question में देखो 9th question है x 2 raise power log x square plus 1 इसका integration पूझा है आपको तो देखो इसमें देखो अगर अपने थोड़ा सा देखे x कहा है differentiation of what x square plus 1 इसको x square plus 1 को t put कर लेते हैं तो देखे हैं 2 raise power log of x square plus 1 इसको x square plus 1 को t put कर लेते हैं तो यहां पर 2x dx is इस इकल टू क्या रहा डीटी इस पूर में आगे ठीक है तो x dx we have dt upon 2 so integration किस फोर में बन गया 1 upon 2 e 2 raise power log t ठीक है डीटी इस पूर में अब देखों यहां से क्या है log की एक property होती है देखों इन दोनों को आपस में इंटर्चेंज कर सकते हैं इन दोनों को जब इंटर्चेंज कर रहेंगे तो आपके पास में क्या है 1 upon 2 to t raise power इसको लिखेंगे टी इस पावर लोग टू इनको आपस में इंटर्चेंज कर दिया डीटी सो नाव टी रेच पावर cube t raise power 3 t raise power n इसका integration 1 upon 2 t raise power log 2 plus 1 upon log 2 plus 1 plus c so what is the value of t? t की value रखेंगे यहां पे 1 upon 2 so t is we have the x square plus 1 so x square plus 1 whole raise power log 2 plus 1 upon log 2 plus 1 plus c so which option is correct here so third option is the correct option ok next question a function f x satisfying the f dash sin x is equal to cos square x for all x and f 1 is equal to 1 so then you have to tell the function f x function f x क्या होगा इसमें यह देखना है तो देखो इस question में f x f dash x क्या आ रहा है आपके पास में sin x so cos square x इस फोर्म में है ठीक है तो देखो इसको मैं थोड़ा सा चेंग कर लेता हूं f dash sin x 1 minus sin square x तो actual में function क्या बन गया आपके पास में f t 1 minus t square इस पॉर्म का आ गया है अब इसको integrate कर दो integrating both sides को integrate किया है तो यह f t आएगा इधर t minus t cube upon 3 plus c इस पॉर्म में आ गया है ओके सो नाओ वी आर गिवन दा f 1 is equal to 1 वह सी की वैली निकालने के लिए के लिए के लिए कंडिशन दीविए तो यहां पर देखो t is equal to 1 तो क्या आ गया f 1 so this is 1 minus so see so here we have 1 this is 1 आपके पास में 1 so this is 2 upon 3 plus c so c is equal to 1 upon 3 आ गया so function क्या बन गया आपके पास में f t t minus t q upon 3 plus 1 upon 3 so what is the f x f x क्या आया x minus x q upon 3 plus 1 upon 3 इस पूर में आएगा ठीक है so which option is correct here to third option next so here we have the 11th question e raise for root x upon root x x plus root x dx so इसका integral क्या होगा यह बताना है तो देखो इसमें आप क्या करोगे integration क्या है e raise for root x so x plus root x dx upon root x तो यहां पर root x को t put कर लेते हैं so put root x is equal to t तो यह आपके पास है 1 upon 2 root x dx dt so dx upon root x 2 dt इस form में आ गया ओके तो यह आपके पास में integration किस form में बन गया e raise for t यहां पर x square t square आ गया तो दिस इस t and 2 dt okay so integration of 1 upon 2 e raise for t t square dt and plus e raise for t t dt integration of this में है algebraic and exponential function है इसमें तो 1 upon 2 तो यह बन गया आपके पास में e raise for t t square minus 2t plus 2 इसका integration okay so now integration of this we have e raise for t t minus 1 plus c तो यहां से देखों आपके पास में e raise for t plus into t e raise for t minus 2t तो यह माइनस का दो है तो यह plus का एक है तो इसमें आपके पास में इस पॉर्म में आएगा तो इस वी है तू यह तू में है यहां पर टू है तू तो देखो 2 so e raise for t तो यह माइनस का t और यह प्लस का 2 था इदिर माइनस का 1 था तो यह प्लस का 1 हो गया okay plus c so here we put the value of t last में t की value put कर दो so 2 e raise power root x and this is x minus root x plus 1 plus c so which option is correct here so देखें इसमें तो first option is the correct answer okay the next question so next question है देखो integration of this x square theta sec theta plus 10 theta whole square d theta equals तो इसका आपको integration बताना है so integration of this will be equal to what to do this man to sex square theta sec theta plus 10 theta whole square d theta so this company they got sec theta plus 10 theta go t put कर लेते हैं sec theta plus 10 theta equal to t okay so what is the its differentiation to sex theta 10 theta and sec square theta so we have d theta dt तो यहां से sec theta sec theta plus 10 theta d theta dt so इसकी value हमारे पास में t है so we have sec theta d theta this is equal to what d t upon t this form में आ गया है तो देखो आपके पास में integration आप किस form में आ रहा है देखो तो sec theta d theta this form में रख दिया okay तो यहां पे आपके पास में sec theta plus 1 एक देखो sec theta into sec theta 10 10 theta यह भी ले लेते हैं एक साथ में देखो इसकी value आपके पास में क्या है डीटी है तो अब आपके पास में sec theta एक बच गया sec theta और एक sec theta plus 10 theta okay इसकी value t है और इधर आपके पास में इसका यह dt हो गया डीटी अच्छा अब यह sec theta बच गया आपके पास में तो इस sec theta की value निकालने के लिए देखो sec theta minus 10 theta you know equal to one upon two two sec theta will be equal to be have T plus one upon T to sec theta किसके एकुल आपके पास में यहां पर T plus one upon T one upon two k यह सक्वीटा के इकुल आगया तो इसकी value आपके पास से one upon two T plus one upon T इसकी यह dt आ गया तो आपके पास में देखो one upon two T plus one upon आपके पास में इस टाइप का बन रहा है इंटीग्रेशन सब्सक्राइब इसको आप इंटीग्रेट करेंगे तो क्या आएगा सब्सक्राइब इसको आपको क्या है सब्सक्राइब करेंगे तो इसमें सब्सक्राइब करेंगे कि अपान तू सो है अपान टू सेख थीटा या प्लस टैन थीटा होगा तो इसमें भी सेख थीटा प्लस टैन थीटा रखाए टी की वैल्यु यह अपान टू तो इसका उल्सक्राइब को लेंगे sex square theta plus 10 square theta plus 2 sec theta 10 theta and taking the elsehim here 3 so upon 3 plus see okay now sex square theta you can write on 1 plus 10 square theta 4 plus 2 10 square theta हो जाएगा to the sec theta plus 10 theta तो मैं इसको sex square theta को 1 plus 10 square theta रखता हूं तो 4 plus क्या हैगा 4 plus 2 10 square theta and 2 sex theta 10 theta upon 3 तो यहां से देखो एक तो 2 common आ रहा है तो इधर से 10 theta common आ गया तो देखो किस form में बना तो यहां यह 2 common था यह 2 common आ रहा है इसमें क्या है sex theta plus 10 theta and here we have 2 upon 2 तो इधर 10 theta common आ जाएगा यहां पर 2 plus यह 3 भी इधर बाहर आ जाएगा ओके सो 2 plus 10 theta और sex theta plus 10 theta ठीक है इस form में आ गया तो इस विए है है तो विच ओप्शन इस क्रेक्ट हीर सो लेट सी तो देखो आपके पास में sex theta plus 10 theta upon 3 2 plus 10 theta sex theta plus 10 theta तो यह यह ओप्शन आपका आ पिरग्ट है ऊकर्ट है एक है सो थर्ड ओप्शन इस दक्रेक्ट तो नेक्स्कोर्शन so next question में देखो the value of e raise power tan inverse x one plus x plus x square upon one plus square d x is equal to तो इसमें देखो आप क्या है exquisite tan theta put कर दो कि तो देखो शीम्पल कुछनने इसमें ए सो ही रह इस होग पाकर पास में क्या बन गया तो तो यहां पर आपके पास में जब एक्स की जिए टैन थीटा रखोंगे तो यह एकी पार थीटा आ जाएगा तो यह यह भी है वन प्लस टैन थीटा प्लस टैन स्केर थीटा ओके नीचे आपके पास में वन प्लस टैन स्केर थीटा तो इधर सेक्स के थीटा आएगा श प्युंड थीटा यह और यह चैंसल हो गया वृ यहाँ हटckay पहर पहर टेटा हम च्छीय हो गया करें तो these are that you are so on that ix अ cities वार तीटा हो से ऐसेट iç अ बास्टंद ता यहाँ किया अो के स्षिन को किनो ई एकल्स को फक्युनोर को तिषननी की E raise power theta into 10 theta plus C. So what is the theta? Theta we have here, 10 inverse X. So E raise power 10 inverse X or 10 theta we have X. So which option is correct here? X E raise power 10 inverse X. So first option is the correct answer. So next question. So in next question we have the DX upon X raise power 4 plus X cube is equal to A upon X square plus B upon X plus log of X plus log of X upon X plus 1. So then value of, you have to find out the value of A and B. Okay? So now this integration by partial fraction, first partial fraction we have to make it. So let's see how it is in your face. So 1 upon X raise power 4 plus X cube is equal to X cube X plus 1. इस पॉरम में. तो इसके इस तरीके से बना लेते हैं. यहां पर A और B दिया हुआ है तो P, Q, R लेट कर लेते हैं. तो P upon X and Q upon X square and R upon X cube and S upon X plus 1. ओके इस पॉरम में. इसके पार्शल फ्रेक्शन बना लिए हैं. तो अब इसमें क्या आएगा आएगा आपके पास में. P, here we have X square X plus 1 and Q, X, X plus 1 and R, X plus 1 and S, X cube. ओके तो अब अपने दोंको पहले इसमें X is equal to minus 1 रख देते हैं. Put X is equal to minus 1. X is equal to minus 1 रखा. This is 0, 0, 0. So we have S is equal to minus 1. S की value हमारे पास में minus 1 आ गई. Clear है? अब देखों अपने पास में coefficient of X cube ले लो. coefficient of X cube. X cube के coefficient में यहां से P आएगा और उदर से आपके पास में S आएगा. On the left side we have no coefficient of X cube. So this is 0. So P is equal to we have 1. P की value हमारे पास में 1 आ गई. अब coefficient of X square कर लो. coefficient of X square आपके पास में देखों यहां पर P. coefficient of X square. X square के coefficient यहां से P मिलेगा. अब इदर से आपको क्या मिल ला है? Q. So P plus Q. On the left hand side we have 0. So Q is equal to we have minus 1. Q की value हमारे पास में minus 1 आ गई. Okay. तो अब अपने पास में किस की value रह गई? R की. So coefficient of X ले लो. Coefficient of X. So coefficient of X is Q plus R. So we have 0. So what is the R? So this is 1. So we have found here the values of P, Q, R, S. So आपके पास में सब की value हमने निकाल ली. तो आपके पास में देखो P की value ये integration क्या बना आपके पास में 1 upon X and Q भी है minus 1 upon X की है and value of R भी है 1 upon XQ इस पॉम में and value of S भी है minus 1 upon X plus 1. Okay. इस पॉर में आ गया है. ये integration बन गया. तो अब इसका integration log of ये भी log में आएगा तो इनका दोनों को combine करके लिखेंगे तो log of modulus of X upon X plus 1. तो इसका integration आपके पास में क्या आजाएगा? 1 upon X. इसका आपके पास में क्या आजाएगा? minus 1 upon 2 X square plus C. इस पॉर में आ गया है. Okay. So, here we have. इससे compare कर ले. तो A की value रखो आपके पास में. देखो A upon X square. So, A की value minus 1 upon 2 and value of B we have here. B से देखो B upon X. So, here B is 1. So, and this term is same. यह term आपका same है. तो, which option is A is क्या है? minus 1 upon 2 and B is equal to 1. So, which option is here? Correct. Here we have the third one. Okay. तो, next question. So, next question में देखें आपके पास में value of E raised to the power X to minus sin 2 X upon 1 minus close to X. तो, इसको देखो थोड़ा सा अलग लग करें अपने. तो, इसमें E की पार X और 2, 2 sin X close X इस पहुम में है. और इदर आपके पास में 2 sin square X लगा दिया है. इसमें. तो, here भी है. So, this is E की पार X. तो, क्या बनेगा ये? Cosec square X. और इदर क्या बना आपके पास में? माइनस का कोट X, DX. इसमें पहुम में आ गया. तो, देखों, आपके पास में इस function का derivative पढ़ा है. आपके पास में. सो, इसका बनेगा बना इस function का यहां पहुम में तो, क्या आएगा आपके पास में? So, F X, F X into E रच पार X. सो, माइनस कोट X E रच पार X प्लस C. Okay? So, इंटिगे, सर आप इस function इस भी है, माइनस E रच पार X कोट X प्लस C. So, which option is correct here भी है? 4th option. Okay? So, next question. So, next question में 16th कोट इस देखो, X cube D X upon 1 plus X square. Okay? So, यहां पहे देखो, आपके पास में इसका जो integration है, वो इस form में दिया हुए. So, you have to find out the value of A and B. So, value of A and B. तो देखो, इस question को करने के लिए, आप किस तरीके से करोगे? यहां पर, integration क्या है? X cube, X square plus 1. तो X square plus 1 को अपने T put कर लेते हैं, T square. ठीके? तो X square plus 1 को T square जब put करेंगे, तो आपके पास में देखो किस टाइप से बनता है है? X square plus 1, we have T square. So, this is 2X DX, 2T DT, इस form में आगे? तो X DX, we have T DT, तो इसको देखो, integration को किस form में लिखा आपने? X square, X DX, अपन अंडूट में X square plus 1, इस form में लिख दिया. So, we have value of X square, we have equal to T square minus 1, तो यह T square minus 1 है. So, इसकी value X DX की value हमारे पास में T DT है, T DT. So, इसका T square था, इसकी value T square थी तो यह T आजाएगा, simply cancel. So, we have TQ upon 3 minus T plus C. So, what is the value of T? T we have unroot में. So, T इसमें से common निकल रहा है, T common ले लो, आपके पास में क्या रहा है? T, तो. Yeah, उसी form में आपको देखो, रखना है इसमें, इसी form में रखना है, तो देखो, T की value कितनी आपके पास में? X square plus 1, holish पर कितना आजाएगा? 3 upon 2. Okay. So, 1 upon 3 and minus X square plus 1, 100 में आएगा 1 upon 2 plus C. Okay. So, we have here A is equal to 1 upon 3. A is equal to 1 upon 3. And B is equal to B है, minus 1. So, B की value आपके पास में? माइनस 1 आगे. So, which option is correct here? So, 4th option. So, 17th question में देखें, 17th में क्या है? Fx is equal to X square dx upon 1 plus X square, into में ही क्या है, 1 plus UNROOT 1 plus X square. So, F0 you are given. F0 आपको given है यहापे ना? तो, F1 की value पूछिए. तो इसको देखें, अगर मैं इस पार्ट को rationalize कर देता हूं, इसमें rationalize करेंगे तो यहाँ पर आपके पास में सिंपल देखो किस फॉर्म में बनता है, नीचे X square आएगा, X square से X square cancel हो जाएगा, तो यह simple integration बनेगा, तो देखें, इसमें Fx is equal to be X square और X square प्लस 1, तो इसको मैं कहा रहा हूं, इसको rationalize कर दें, 1 plus UNROOT X square, तो इसको देखो UNROOT में 1 plus X square minus 1, इस फॉर्म में, ठीक है? तो इदर UNROOT में 1 plus X square minus 1, ओके, तो यह किस पॉर्म में आ रहा है, तुमारे पास में X square, तो इसमें X square, UNROOT में 1 plus X square minus 1, तो नीचे आपके पास में X square plus 1, और इदर रह गया, आपके पास में X square plus 1 minus 1, यह 1 से 1 cancel हो जाएगा, यह X square cancel हो जाएगा, तो आप देखो, आपके पास मे integration क्या बन गया वन अपोन अंडूट वन माइनस एक स्केर लिए इस पूर में आगे तो अब इसमें देखो क्या करेंगे माइनस तो यह वन अपोन वन ब्लस एक स्केर यह हो गया इसका integration आपको पता है और लॉग लॉग एक स्केर प्लस वन ठीक है और माइनस एन इन वर्स एक स्प्लस सी इस पॉर में आगे तो अब अपने को देखो यहां पे F0 की value given है तो यह Fx आ गया F0 अगर रखते हो तो this is here we have 0 तो इधर देखो 0 रखा तो log 1 बनेगा तो 10 inverse 0 0 होता है तो this is C is equal to 0 तो C की value हमारे पास में 0 आ गई तो function आपके पास में किस form का बन गया देखो Fx we have equal to Fx किसके बराबर आ गया log of x plus 100 x square 10 inverse x इस पोह में आए है so we have value of what F1 F1 की value क्या आएगी log of 1 plus 1 root 2 and minus 10 inverse 1 so 10 inverse 1 you know pi by 4 so log of 1 plus root 2 minus pi by 4 so which option is correct here so second option okay so next question so next question में देखो आपके पास में क्या है e raise power x minus 1 upon x square minus 5 x plus 4 2 x dx ठीक है a into f of x minus 1 plus b into f of x minus 4 plus c इस form में दिया हुआ है so then you have to find out the value of what फिर आपको fx भी गीवन है देखो fx किस form का है e raise power x upon x ठीक है इस form का integration है यह so you have to tell the value of a and b तो a और b की value बतानी है इन में से कौन सब्शन है तो देखो question क्या है तो पहले देखो आप इसका इसका partial fraction बनाए 2 x upon क्या हैगा इसका partial fraction बनाते है तो देखो 2 x upon x square minus 5 x plus 4 इसके factor करें तो 2 x upon क्या आएगा आपके पास में x minus 4 and x minus 1 ओके तो यहां से इसके जो partial fraction है वो आपके पास में किस form के आएगे x minus 1 तो देखो पहले a, a के नीचे x minus 1 लेते है न तो x minus 1 यहां डालेंगे तो आपके पास x की value 1 डालेंगे तो यह कितना आ रहा है यहां पर दूसरा जो इसका b की value बनेगी वो 2.8 आएगा न तो यहां पर आपके पास में जब x is equal to 4 डाला तो यहां से जब x is equal to 4 इसमें रखेंगे तो इदर कितना बना आपके पास रहा 2.3 ठीक है तो यह minus का जब 1 रखा तो minus का 2.3 और इदर जब अपने x is equal to 4 रखते हैं 4.8 upon 3 आ रहा है 8 upon 3 इस form में आगे x minus 4 यह partial fraction बने इसके ठीक है तो अब अपने को देखो इसका integration किस form में है आपके पास में e raise power x minus 1 इसके partial fraction में ने क्या बनाया है minus 2 upon 3 x minus 1 plus 8 upon 3 x minus 4 4 इस form में लिख दिया है अब पहले देखो x minus 1 वाला है तो इसको देखो आपके पास में यह आ गया आपके पास में e raise power x minus 1 upon x minus 1 minus 2 upon 3 ठीक है अब इदर देखो x की power e raise power x minus 1 तो इदर x minus 8 upon 3 हो गया नहीं e raise power x minus 1 upon x minus 4 तो ऐसे e की power में देखो नीचे यहां पर denominator में x minus 4 है तो e की power में भी x minus 4 बनाना है अपने को तो देखो मैं इसमें क्या करता हूं e raise power minus 3 से multiply कर देता हूं उसी से क्या है e raise power minus 3 से multiply और e raise power 3 से क्या है multiply करेंगे दोखो फिर वो powers neutralize हो जाएगी है ना तो cancel हो जाएग यहां पर e की power 3 लगा दो तो यह आपके पास में इस तरीके का dx बन गया यह बन गया आपके पास में f minus 2 upon 3 f of x minus 1 हो जाएगा यह पावर हो जाएगा यह पावर हो जाएगा यह पावर हो जाएगी ना e raise power x minus 4 हो जाएगा so this we have 8 upon 3 e cube and f of x minus 4 plus c so we have a is equal to here we have a is equal to minus 2.3 a की value minus 2.3 b की value आपके पास में क्या आ रहा है 8 upon 3 e cube okay so which option is correct here 4th option 4th option में यह tally कर रहा है match कर रहा है okay next question next question में देखें cube root of x and 7th root of 1 plus cube root of x ratio of 4 फिर अंदर तो देखो अब इसमें इसको करने के लिए क्या करो आप इसमें इसको अंदर वाले को आप टी लेट कर लो so 1 plus तो देखो इसका integration के लिए आप क्या करोगे यहां पर cube root of 3 and this is 7th root of 1 plus cube root of x ratio of 4 तो इसको देखो अपने सारे को T put कर लेते हैं यह हो गया आपके पास में x ratio of 4 upon 3 this is T okay तो अब इसका देखो integration differentiation क्या है 4 upon 3 x ratio of 1 upon 3 dx this is dt so x ratio of 1 upon 3 dx so 3 upon 4 dt okay तो अब अपने पास में देखो यह इसकी वैल्यू 3 upon 4 3 upon 4 and T raise power 7 1 upon 7 is 4 में आगे ठीक है 1 upon 7 so this we have dt ठीक है अब इसका integration आप करोगे तो देखो इसका integration करते हैं तो 3 raise power 4 T raise power 8 upon 7 8 upon 7 plus C तो यह आपके पास में 21 upon 32 and value of T we have here यह T की value इसमें डालेंगे तो क्या आएगा 1 plus X raise power 4 upon 3 whole raise power 8 upon 7 plus C so आपको देखना भी कौन सा option इसमें match कर रहा है तो 21 upon 32 so we have the first option is the correct answer to this option okay so next question 20th question the value of sin square x cos square x upon sin cube x plus cos cube x whole square upon me so so तो देखो इसमें ना इसमें या तो इसको court बना लो या 10 बना लो तो यहां पर देखो सभी option में 10 है तो इसको मैं 10 बना लेता हूं अंदर की तरफ तो देखो किस तरीके से करेंगे इसको तो साइन स्केर x को स्केर x को स्केर x ओके यहां पर 10 बना लो इसमें 10 इसको को स्कूब x को बाहर निकालेंगे तो को स्कूब 6 आएगा तो यह आपके पास में 10 q एक्स प्लस 1 whole square इस तरीके से आगे तो इसको जब आप लग लग करेंगे तो देखो स्केर x इस पहुम में d x यह 10 q x plus 1 whole square ठीक है इसको t put करें इसको t put करेंगे तो देखो 10 q x plus 1 is equal to t so this we have 3 10 square x 6 square x d x is equal to dt ठीक है so 10 square x 6 square x d x dt upon 3 इस पहुम में आ गया इस पहुम में बन गया तो यह देखो आपके पास में integration की इस पहुम में आ गया तो 1 upon 3 so dt upon t plus 1 whole square okay इसका integration आपके पास में minus 1 upon 3 t plus 1 okay plus c so यहां पे t की value डाल दो so this is 10 q x plus 1 plus c so which option is correct here so second option next question the value of this integration की value बतानी है अपने को यह तो इसमें देखो आप क्या है x की पार 2 को common निकाल ले इसमें देखो x की पार 7 यहां से x की पार 2 को common निकालेंगे तो x की पार 7 तो जब इसको टी पुट करोगे तो क्या रहा है 1 upon x square minus 1 is equal to t so this is minus 2 upon x cube dx is equal to dt इस पार में आ रहा है so dx upon x cube so this is minus dt upon 2 इस पार में आ गया तो देखो अब अपने पास में क्या बन गया integration इसका so minus 1 upon 2 dt upon t raise power 5 यह हो गया okay तो इसमें देखो अब अपने पास में minus 1 upon 2 t raise power minus 5 dt तो इसका minus 1 upon 2 so क्या बन गया minus 1 upon 4 and t raise power 4 plus c इस पार में आएगा so 1 upon 8 1 upon 8 और t की value डाल दो t की value आपके पास में इदर रखोंगे जब तो यह किस के फार में आएगा x की पार 8 1 minus x की आए whole की पावर 4 इस पार में आ जाएगा plus c ठीक है तो देखो इसमें उसको simplify कर लिया तो x raise power 8 upon 1 1 upon 8 x raise power 8 upon 1 minus x square whole raise power 4 plus c so which option is correct here second option the next question the next question में देखो आपको यहां पे cosex है ठीक है cosex minus sin x so upon 100 minus sin 2 x dx sin x plus cos x upon a plus c so then value of a a की value बताने है ठीक है तो देखो integration क्या है आपके पास में cos x minus sin x upon इसको देखो किस फॉर्म में लिख लेते हैं आपने 9 माइन तो 1 प्लस ऐसे लिख दिया ठीक है तो sin 2 x तो इदर आपके पास में cos x minus sin x so this we have 3 square and sin x minus cos x sin x plus cos x all square तो इसको t put करेंगे तो इसका derivative आपके पास में पढ़ा देखो sin x plus cos x तो इदर sin x plus cos x को t put करें sin x plus cos x को t put किया तो आपके पास में क्या आगया cos x minus sin x ठीक है dx dt इस फॉर्म में तो अब आपके पास में तो यह क्या बन गया आपके पास में dt upon 3 अंडूट में 3 minus sorry 3 square minus 2 square इस फॉर्म में आगया तो यह आपके पास में sin inverse का sin inverse t upon 3 ऐसा लगे का plus c तो आपके पास में sin inverse sin x plus cos x upon 3 plus c so what is the value of a a is here we have 3 okay next question तो इसका sorry cos bx dx ठीक है इसका integration आपके पास में e की पाहर ax cos bx dx इसका integration क्या होता है e reach पर ax upon a square plus b square इस पॉर्म में a इसका derivative करके na a e की पाहर है ax मतलब a आएगा coefficient इसका cos bx और इसका देखो minus का फिर sin cos bx का derivative करना है तो b आता है इसका into में तो प्लस का आजाएगा फिर वह b sin bx ठीक है plus c अब देखो अगर मैं इससे compare करता है आपके पास में यहां पर कितना है यह 29 आ रहा है a value कितना 2 है यहां पर तो देखो 2 square plus b square is equal to we have 29 so what is the b b is equal to 5 so b ki value हमें पता लग गए so here we have so this is fx so fx we have equal to what fx आपके पास में क्या आगया a ki value 2 है तो हमारे पास में 2 cos 5x plus so 5 sin 5x okay इस पॉर्म में आगया fx तो f-x क्या हुआ आपके पास में f-x so भी है minus 10 minus 10 sin 5x इदर आपके पास में 25 cos 5x f double dash 6 देखें f double dash 6 भी है equal to so यह है आपे minus 50 cos 5x okay तो इदर 1 to 5 1 to 5 and sin 5x यह minus का आएगा ठीक है यह minus का इसको फिर आपके पास में यहां पर minus हो जाएगा तो minus 50 cos 5x minus minus 1 to 5 sin 5x इस फॉर में आगे है तो यहां से क्या कॉमन आपके पास में देखों यहां से 25 कॉमन आ रहा है तो इसको आपके आपके पास में देखों किसके इकूल आगे दुबारा इसका इंटिगरेशन बताना है तो आप इसको साइन कोस में जब चेंड करते हैं और इदर देखों दिनोमिनेटर में अपके पास में यहां पे one plus तो साइन एक्स प्लस को सेक्स तो नीचे से डिनोमिनेटर से साइन एक्स को सेक्स आएगा वह उपर आ जाएगा आपके पास में साइन एक्स को सेक्स इस मोम में आ गया है तो अब देखो आपने क्या करते हैं यहां पर तो तू से मल्टिप्लाई करके 2 से sin x cos x इसमें मैं 1 एड़ कर देता हूं 1 ही सब्टेट कर देता हूं देखो 1 plus sin x plus cos x इस मोर में अब देखो इसको sin x plus cos x का whole square लिख ले पिरे तो क्या आएगा 1 upon 2 तो sin x plus cos x का whole square minus 1 का square upon में 1 plus sin x plus cos x ओके जब इसके फेक्टर करोगे आप फेक्टर करते हो तो देखो आपके पास में किस फॉर्म में आएगा ये तो फेक्टर करा तो इसमें इधर देख लेते हैं तो 1 upon 2 इधर sin x plus cos x plus 1 एक तो ये आएगा तरे एक आपके पास में sin x minus cos x और plus sin x minus का 1 तो ये देखो आपके पास में sin x plus cos x plus 1 ये cancel हो जाए गई sin x plus cos x plus 1 ये cancel तो आपके पास में किस फॉर्म में आगया integration last में so we have 1 upon 2 and sin x plus cos x minus 1 okay so इसका देखो आपने पास में integration क्या हुआ फिर आपके पास में ये इसका sin x आजाएगा minus cos x minus x plus c so which option is correct here the second option is the correct here so so sin x minus cos x plus c into me यहापे 1 upon 2 the next question so 1 plus cos 4 x upon cos x minus 10 x so 4 cos 4 x plus b then value of a and b are a और b की value पूछी है ना तो देखो अब इसमें कैसे करेंगे अब इसमें 1 plus cos 4 x upon me 4 x minus 10 x इसको आप क्या करो sin cos में change कर लेते हैं और इसको भी sin cos में change कर लेते हैं तो देखो ऊपर क्या आएगा 2 cos square 2 x और नीचे आपके पास में cos square x minus sin square x upon sin x cos x ओके तो यह यहाँ पे एक cos 2 cos square 2 x और यह sin x cos x इस पौम में आगया तो नीचे cos 2 x आएगा यह cancel ठीके तो 2 sin x cos x यह बनेगा sin 2 x तो cos 2 x तो sin 2 x इस पौम में आगया इसको 2 से divide कर दे और 2 से multiply कर दो तो यह आपके पास में क्या आगया 1 upon 2 sin 4 x ok sin 4 x का integration you know minus cos 4 x upon 8 8 आएगा क्योंकि 1 upon 2 पहले सी पढ़ा है plus c ok तो यहाँ पे दखो c is compared with b so c is any real number so what is the a a is we have here minus 1 upon 8 and b belongs to here we have real number ok तो अब इंडिजिट टाइब में कुस्टन में देखे फर्स्ट कुस्टन है आपके पास में if integration of 1 upon ln x ln of ln x plus ln of ln of ln x ठीक है ना इसमें यहाँ पर देखो आपके पास में ln x ln of ln x यहाँ पे ln of ln of ln x तो इसमें आपको किस के एकुल है g x के एकुल है so then value of g of e raise for e इसकी value आपको निकालनी है तो देखो अगर मैं इसमें देखो इस log x को t put करता हूँ log x को t put करें तो आपके पास में देवो क्या आएगा log x को t put किया ok so यहाँ से आपके पास में x is equal to क्या आगया e raise for t so इसका integration e raise for t dt इस फोर्म में आगया तो यह आपका integration कि इस फोर्म में बन गया इसको देखें so 1 upon so this we have log of यानि बेस में e है ठीके ना so log of x and log of so we have here x is equal to log x is equal to t so this is log of log x इसको पहले असे लिख लिया ठीके so plus log of log of log of x इस फोर्म में आगया ठीके so this we have log x is equal to what that is t so यह so 1 upon t log t plus so this we have log of log t इस फोर्म में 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 यह आपका so whatever the integration of this will be that will be e raised power t e raised power t and log of log of t okay इस फोर्म में बन गया यह आपके पास में plus c तो यह आपके पास में इसको अगर मैं x के form में change कर देता हूँ तो देखो आपके पास में क्या आगा e raised power x is equal to we have x so x so this we have log of so t we have log of x so this we have log of log of log of x मतलब log of x इस form में आ गया ठीक है यह तो इसमें देखो plus c so what is this this is gx so यह आपका total gx हो गया तो gx में अब आपके पास में देखो इसमें e raised power e so gx we have equal to what x log of log of log x ठीक है इस form में आ गया यह आपका gx हो गया इसमें देखो e raised power x रखेंगे यहां पर e raised power x so यहां पर e raised power x रखेंगे तो log e आएगा log e is equal to 1 so log of 1 that will be equal to 0 so what will be here g of e raised power e यहां पर e raised power e रखेंगे तो e आगया जाएगा log e 1 होगा तो log e 1 so that will be we have 0 so value of this we have g of e raised power e that is 0 so answer to this question we have 0 next question so second question में so second question आपका क्या है देखो यहां पर so cos x minus integration of cos x minus sin x plus 1 minus x upon e raised power x plus sin x plus x clear इसका integration that is equal to what log of f x plus g x plus c so then when we f x is greater than 0 so you have to find out the value of this इसका अपने को value find out कर ला है okay so देखो किस परम में इसमें आपके पास में इसका integration करते है पहले तो integration आपके पास में किस परम में आएगा तो cos x minus sin x plus 1 minus x upon e raised power x plus sin x plus x okay तो numerator में मैं क्या करता हूँ numerator में e raised power x add कर देता हूँ वही subtract करता हूँ तो देखो आपके पास में किस परम में आएगा e raised power x plus cos x and plus 1 इस form में आगे okay so minus minus e raised power x plus sin x and minus यह plus का x हो जाएगा bracket में रख लिया इसको so minus का देखो e raised power x add किया e raised power x subtract किया तो यह आपके पास में plus के हो जाएगे so upon में क्या हुआ e raised power x plus sin x plus x so this we have तो इसको अलग अलग separate करें तो भी है this is the derivative of this and this is इसको इससे दिवाइड करेंगे this is minus 1 आ जाएगा तो इसका derivative ऊपर बढ़ा है तो आपके पास में क्या रहा है log of e raised power x plus sin x plus x इस form में है ठीक है now fx is greater than this is always greater than 0 so we need not अपको मोडलस लगाने की जूट नहीं है यह तो यहाँ पर माइनस x आएगा इस form में आ गया plus c so अभी है fx is equal to e raised power x plus sin x plus x and gx भी है minus x यह हो गया तो इसमें value आप put करोंगे तो देखो fx fx plus gx upon e raised power x plus sin x इस form में है ना यहाँ पर fx की value क्या आपके पास में e raised power x plus sin x plus x e raised power x plus sin x plus x and minus x upon e raised power x plus sin x इस form में आ गया ठीक है तो यह आपके पास में देखो x x cancel हुआ this भी है e raised power x plus sin x upon e raised power sin x e raised power x plus sin x this is 1 so answer to this question we have 1 okay so next question so next question में देखो integration of cos x upon sin cube x plus 1 plus sin x whole is power 6 whole is power 2 upon 3 so this we have fx 1 plus sin x whole is power 6 whole is power 1 upon lambda plus c तो आपको value पूचिए किसकी lambda f of modulus of lambda f pi by 3 इसकी value इसकी value पूचिए तो देखो इसको किस तरीके से करेंगे यहां से इसका integration में cos x d x यहां से sin x whole is power 6 को common ले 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 लेंगे तो यहां पर क्या आएगा आपके पास में वो 3 है न तो यह आपके पास में sin square x आएगा यहां से बाहर ओके तो उदर में sin x रिश्वा 4 आजाएगा तो sin x रिश्वा 7 इस पूर्म में आएगा तो इस विल बी कॉस एक x whole is power 6 plus 1 whole is power 2 upon 3 इस पूर्म में आगे तो इसको देखो अपने थोड़ा से simplify करते हैं तो यहां पर क्या आएगा इसको तो एक तो क्या cortex और आएगा को आएगा वास में 6 बजेगा ठीक है ना तो उसको किस तरीके से लिखेंगे अपने cortex इस पूर्म में आएगा एंड कॉस्वा अज़श्वार 6 इस पूर्म में आ गया इसको देखो सारे को अपने पूट कर देखों तोलिए हम के लिखर में आव या कुसेख क्रेश्वार शुक्स और हुस हिए इसमेर भूंश इसका इसको आ रिवेटिव देखो आपके पास में सिक्स Цे माइन इस फॉर्म में आ गया है इंटु में क्या आगया आपके पास में इस फॉर्म में है तो देखो इसकी वैल्यू क्या होगी आपके पास में यह इस इकल टो वाट भी है इस फॉर्म में आ गया है तो इस इस फॉर्म में आ गया है तो अब इसमें देखो आपके पास में 1 अपॉन 6 ती रेश्पार माइनस 2 अपॉन 3 अब इसका इंटीग्रेशन इस फॉर्म में आ है तो प्लस सी अभी है इस इस माइनस 1 अपॉन 2 इसमें टी रेश्पार कितना 1 अपॉन 3 प्लस सी अब इसमें फिर अपने क्या है इसमें वैल्यू डालेंगे तो आपके पास में T की वैल्यू डालेंगे तो आपके पास में T यह रहा तो माइनस 1 अपॉन 2 तो यहां से आपके पास में साइन अपॉन 3 और इसको जब अपने किसमें चंज करेंगे साइन में चंज करेंगे तो यहां से आपके पास में साइन एक सोलिश्पार क्या स्टेर बाहर आएगा तो यह फाइनली आपके पास में किस टाइप का बनेंगा minus 1 upon 2 cosec square x यह आएगा cosec square x and 1 plus sin x वो दिए पर 6 दिए पर 1 upon 3 plus c यह आगया now what is fx? fx we have here fx आपके पास में किसके इकुल आगया? fx minus 1 upon 2 cosec square x okay so we have to find out the value of this lambda f pi by 3 so lambda कितना आपके पास में 3 है? तो 3 इसमें देखो 3 f pi by 3 इस पर में रखना है तो आपके पास में 3 so cosec pi by 3 cosec pi by 3 we have equal to what? 2 upon root 3 तो यह आता है ना square करना है उसका तो यहाँ पर देखो यह modulus में है ना तो minus का so this we have 4 upon 3 okay so cosec pi by 3 so 2 upon root 3 इसका square करेंगे 4 upon 3 so this we have equal to what? 2 so answer to this question we have 2 okay next question so 24th question में देखो 1 minus cosec theta whole raise power 2 upon 7 upon 1 plus cosec cos theta sorry 1 minus cos theta whole raise power 2 upon 7 upon 1 plus cos theta whole raise power 9 upon 7 so this we have equal to a upon b 10 theta whole raise power b upon a so where a and b are co prime numbers मतलब their scf is 1 यह है इस तरीके से है तो देखो इसको किस तरीके से करेंगे अपने तो इसको अपने 1 minus cos theta को लिखा 2 sine square theta by 2 whole raise power 2 upon 7 so this we have 2 cos square theta by 2 whole raise power 9 by 7 इस पूम में है तो इधर देखो आपके पास में इसमें इस 10 तो इसमें 9 by 7 है ना तो यहां पर 2 x 7 है इधर के आपके पास में 2 cos square theta by 2 9 by 7 है तो इसमें आप इस तरीके से 2 raised power 2.7 इधर के आगया 2 raised power 9 by 7 तो यहां से अब आपके पास में इधर क्या बनेगा आपके पास में एक क्या है इसमें 10 square theta by 2 बना लो 10 square theta by 2 that is 10 square theta by 2 whole is power 2.7 इस form है यह form आगया है अब आपके पास में एक क्या है यहां से मैंने 2 by 7 common ले लिए 2 by 7 तो इधर अंदर से आपके पास में क्या है cos square theta by 2 तो last में आपके पास में 2 by 7 ऊपर ले गए तो आपके पास में 2 by 7 नीजे रहेगा तो इसमें आपके पास में 1 upon 2 रहेगा तो यह इदर देखो आपके पास में 10 square theta by 2, 2 by 7 तो अग नीचे देखो आपके पास में क्या आएगा cos square theta by 2 7 upon 7 एक अलग कर लिया, that will be here cos square theta by 2 इस form में आ गया, ओके तो अब अपने क्या है, इसको लिखें के 10 यह आपके पास में 1 upon 2 आजाएगा, 1 upon 2 यहां पर, 1 upon 2, here we have, this is 10 theta by 2, all this power 4 upon 7, यह आगे, ठीक है, इदर आपके पास में 6 square theta by 2, इस form में, so d theta, अब इसमें 10 theta by 2 को t put कर लो, so put 10 theta by 2 is equal to t, so we have 6 square theta by 2 d theta, that will be, we have 2 dt, इस form में आ गया, ठीक है, तो अब आपके पास में, यह किस form में आ गया, integration, यहां पर t raise power 4 upon 7, ठीक है, इदर 2 dt, so either 1 upon 2, so this we have, किसके एकोल आपके पास में, t raise power 11 upon 7 upon 11 upon 7 plus c, so 7 upon 11, so t की value कितनी है, आपके पास में 10 theta by 2, so this we have 10 theta by 2, whole raise power, we have 11 upon 7 plus c, so what is the a plus b, a plus b we have is equal to 18, so answer to this question we have 18, okay, next question, तो 5th question में आपके पास में, sin x plus cos x upon 2 sin x plus 3 cos x, इसका integration आपके पास में इसके एकोल है, तो अपने आपके इसके question में, numerator को किस की form में लिखेंगे, देखो, तो इसको solution के लिए आपके पास में, sin x plus cos x, a into numerator, plus 3 cos x, plus b into derivative of denominator, so that will be equal to be 2 cos x minus 3 sin x, okay, इस form में आगया, अब अपने पास में, यहां पर comparing the coefficient of sin x and cos x, तो sin x के coefficient आपके पास में, 2a minus 3b, is equal to 1, इस form में आगया, and now comparing the coefficient of cos x, so that is 3a and plus 2b, is equal to 1, तो आप इसमें देखो, b के coefficient, same बना लो, इससे 2 से 3 से multiply करेंगे, तो यहां पर क्या आएगा आपके पास में, so जब add करेंगे, तो you will have here, so 13a is equal to 5, so a is equal to 5 upon 13, okay, तो एकी value इसमें डालेंगे, तो आपके पास में 10 upon 13 आजाएगा, तो 1 उदर आजाएगा, तो minus, so that is minus, b is equal to minus 1 upon 13, इस form में आगया, तो यह आपके पास में देखो, तो निमरेटर को आपने इसके ताम में एक्ष्प्रेस कर लेंगे, तो क्या बना इंटीग्रेशन, इंटीग्रेशन भी हैव, ताट इस, साइन एक्स, तो इसको क्या लिखा, 5 upon 15, 5 upon 13, sorry, तो 2 साइन एक्स, प्लस 3 कोस एक्स, अपन में, 2 साइन एक्स, प्लस 3 कोस एक्स, यह कैंसल हो जाएगा, तो माइनस 1 upon 13, तो इस वी आपके पास में क्या हो गया, यह कैंसल हो गया, तो इसमें 5 upon 13, ठीक है, माइनस, इसका अपने पास में डेरिवेटी पढ़ा है, निमरेटर में, यह कैंसल है, तो इसमें 1 upon 13, लोग 2 साइन एक्स, प्लस 3 कोस एक्स, अप्लस C, तो इसमें पास में पास है, तो इसमें पास है, तो इसमें डेरिवेटरोड पोटेशन reduction of Fe से F3 positive से Fe2 positive दे रखा है बेटा, और SN4 positive से SN2 positive गिवन है, यहां पर हमारे पास potential given है, विभाओ given है, हमारे पास reaction दे रखी है, SN4 से SN2, और Fe2 positive से Fe3 positive, और इनके लिए इस particular chemical reaction के लिए हमें standard EMF को calculate करना तो अगर हम लोग इसका standard EMF निकालना चाहते हैं तो E of reaction बराबर क्या हो जाएगा बेटा, potential of potential of कहां से कहां बेटा, Fe2 positive से कहां जा रहा है, Fe3 positive plus potential of SN4 positive से कहां पर गया, SN2 positive, clear रहा है, okay now हमारे पास potential जो given था, Fe3 से Fe2 और वो था हमारे पास plus का 0.77, तो अगर हम Fe2 से Fe3 का देखेंगे, तो यह क्या हो जाएगा बेटा, minus का 0.77, 0.77 plus, हमारे पास है SN4 से SN2 और वो दे रखा है, plus का 0.5 और हमें वही चाहिए, तो यह हो जाएगा, 0.5, 0.15 plus का, दोनों को अगर हम लोग add करेंगे, तो हमारे पास अंसर आ जाएगा, 0.0, minus का 0.62, और आपका correct option हो जाएगा, बेटा क्या, first, अगला question है, standard potential हमारे पास given है, ZN से ZN2 positive और Fe से Fe2 positive और हमारे पास cell equation है, जिसका हमें potential calculate करना है, तो इसका जब हमें potential निकालना होगा, तो यह आजाएगा, E0 बराबर, E0 of, वही बेटा, कहां से कहां, Fe positive 2 से, Fe में जा रहा है, plus E0 of, हम लोग लिखेंगे, ZN से कहां जा रहा है, ZN2 positive में जा रहा है, ठीक है, तो हमारे पास दे रखा है, Fe से, Fe2 positive से, Fe का, Fe से, Fe2 positive दे रखाता है, तो यह हो जाएगा, minus का 0.41, और हमारे पास given है, किसका बई, ZN से, ZN2 positive का, यह हमारे पास है, plus का 0.76, और इसको solve करोगे, तो valuation आ जाएगी, plus का 0.35, तो answer कौन सा correct हो जाएगा बिटा, second, अगला question हमारे पास given है, which of the following correct among the following given half cell reaction, निम्न में से कौन सा सही है, अर्दिसल अभग्रिया के वेदुत बहगवल के form में, हमारे पास है, Cu2 positive से Cu, और Cu positive से Cu के form में दे रखा है, हमारे पास, ठीक है, अगर हम लोग इसका पहली reaction देखें, तो लिखा हुआ है, disproportion हो सकता है, क्या, मतलब विस्मान पाती करन अभग्रिया हो सकती है, तो इसकी equation बना लेते हैं, Cu positive से बनेगा बेटा क्या, Cu2 positive और क्या आजाएगा, Cu, और यहाँ पर हम लोग कर लेते हैं, दो, तो अगर हम लोग इस equation को लिखें, तो यह हमारे पास copper positive से copper 2 positive जा रहा है, मतलब यह क्या हो रहा है बेटा, इसका क्या हो रहा है, oxidation, similarly, copper positive से क्या जा रहा है, बेटा, copper जा रहा है, इसका मतलब यह क्या हो रहा है, reduction, आगर हम लोग इस reaction के लिए, इस data से E not को calculate करें, तो इस data से जो E not आता है, वो positive आएगा, ठीक है बई, इस data से E not क्या आएगा, बेटा, positive आएगा, और positive E not क्या mention कर रहा है, कि यह reaction जो है, वो possible है, feasible है, spontaneous है, सतत है, मतलब इस reaction को हम लोग कर सकते हैं, मतलब CU positive का इस data के according क्या होगा, बेटा, disproportion possible है, साथी साथ positive आ रहा है, इसका मतलब answer क्या हो जाएगा, बेटा, third भी सही है, और first भी सही है, तो इसका correct answer क्या आएगा, बेटा, fourth answer, कि first और third दोनों के दोनों क्या है, बेटा, सही, अगला question हमारे पास given है, एक figure given है, इस figure में CLO3 negative, CLO negative में convert हो रहा है, वो CL2 में convert हो रहा है, और बाद में ये CL3, या CL negative में convert हो रहा है, हमारे पास एक data दे रखा है, कौन सा भाई, CLO minus, किस में जा रहा है, ये जा रहा है, किस में बेटा, CL negative है, अगर हम लोग oxidation state देखें, तो यहाँ पर कितनी है भाई, minus N की value 1 into F, और इसका potential कितना दे रखा है बेटा, plus का 0.76, तो ये valuation total कितनी है आ गई, minus का 0.76F, ठीक है, दूसरी equation हमारे पास है, जिसका हमें निकालना है, ये पूरे का हमें निकालना है, तो अगर हम लोग यहाँ से ये वाला देखें, तो ये हमारे पास है, CLO3 minus, इससे क्या बन रहा है भई, CLO negative बन रहा है, यहाँ पर oxidation state इसका कितना है बेटा, प्लस कितना आ जाएगा हमारे पास 5, और यहाँ पर कितना है, प्लस 1, मतलब यहाँ पर N की value कितनी आ गई, बेटा 4, तो यहाँ का अगर हम लोग gel G2 निकालने, तो हमारे पास del G2 आ ज change 4 into F into क्या भई, potential difference हमारे पास कितना अधे रखा है, 0.45, इसको हम लोग लिख सकते हैं, 0.45 के terms में, अगर मैं इन दोनों equation को add करनू, इन दोनों equation को अगर add किया जाए, तो यह और यह cancel out हो जाएंगे, हमारे पास final equation मिल जाएगी, CLO3 minus, that is convert in form of CLO negative, मतलब इसका del G जो आएगा, वो आएगा क्या भई, कितना electron का exchange यहाँ पर आगया हमारे पास, वेटा यहाँ पर हमारे पास क्या था, plus 5, और यहाँ पर हमारे पास क्या है, minus का 1, तो total कितना 6 का exchange आया, तो n की value कितनी आजाएगी, भई, 6 into F, और E naught हमें क्या करना है, calculate, और यह E naught, यह valuation किसके ब 0.6 V, clear, अगला question हमारे पास है, the standard potential of ZN, ZN2, ZN2 positive ZN, nickel 2 positive से nickel, Fe2 positive से Fe, यह evaluation हमारे पास given है, अब बोलाएगार एक equation बनाई जाए, कि X plus 2Y, plus twice of X positive और Y दे दे, और किस condition में हमारे पास reaction जो है, वो non spontaneous cost करेगी, मतलब non spontaneous होने के लिए क्या जरूरी है, कि एक जो भी हम लोग metal ले, उस का जो total overall हमारे पास E naught आए, अगर E naught हमारे पास क्या आता है, बेटा E naught of reaction या E naught of cell जो है, वो हमारे पास negative आ जाता है, तो उस process कैसा हो जाएगा, non spontaneous, तो हमें यहाँ पर यह चेक करना है, कि किस condition पे हमा मतलब मैं X की जगए पर NI लूँगा और Jink की जगए पर PLUS 2 ले लूँगा, third में अगर मैं, first में मैंने क्या लिया, NI लिया, X की जगए पर और Y की जगए पर लिया, FE, तो मेरे पास cell equation में, यहाँ पर क्या बन जाएगा बेटा, X की जगए पर NI, और Y की जगए पर मैंने क्य ले लिए है Fe, तो Y की जगे पर आ गया Fe 2 positive, तो उस तरब क्या बन जाएगा भई, ये बन जाएगा Ni 2 positive, और यहाँ पर बन जाएगा क्या भई, Y, मतलब कि ये बन जाएगा हमारे पास Fe, ज़र इसका potential देख लेते हैं, यहाँ पर E naught बराबर हमारे पास कितना आ जाएगा, E of क्या बेटा, Ni से Ni positive, Ni से Ni 2 positive, प्लस यहाँ पर अगर ले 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 तो हमारे पास आ जाएगा, प्लस E naught of कौन सा भई, Fe 2 positive से क्या बेटा, Fe, ज़रा देखते हैं चेक करके, अगर values को put किया जाए, तो Ni से Ni 2 positive की valuation हमारे पास है क्या भई, Ni 2 positive से valuation है कितनी, minus का 0.23, मेरे को यह वाली चेली चेली तो इसको plus कर लेते हैं, तो plus का 0.23, यह हो गया, plus, मेरे को चाहिए, Fe 2 positive से Fe, Fe 2 positive से Fe की value हो गई, कितना भई, minus का 0.44, minus का 0.44, और इस value को देखकर के ही लग रहा है, कि यहाँ पर value की आएगी बेटा, negative आएगी, मतलब यह reaction spontaneous नहीं है, इसी तरह से अगर आप second की value को put करोगे, तो वहाँ पर भी हमारे पास non spontaneous nature आएगा, और third की value को अगर हम लोग put करेंगे, तो वहाँ पर भी हमारे process के आजाएगा भई, non spontaneous आजाएगा, लेकिन अगर मैं fourth की value को put करता हूँ, तो fourth की value को put करने का मतलब मैंने X की जगए पर क्या ले लिया, ZN, तो यह Excel बन जाएगा, ZN, plus y की जगए पर मैं क्या ले ले लेता हूँ, y की जगए पर मैं ले ले रहा हूँ, किसे भई, any को, मतलब की nickel को तो यह हो जाएगा, ni two positive, third के लिए, fourth के लिए equation design करना है, यह convert हो जाएगा, किसमें, भई, ZN, two positive, और यह क्या बन जाएगा, भई, ni, अगर मैं इसके लिए e naught लेता हूँ, तो e naught कितना हो जाएगा, भई, ZN से ZN two positive, ZN two positive, ZN two positive से ZN कितना दे रखा है, minus का, तो यह कितना हो जाएगा, plus का 0.76, और nickel के लिए हमारे पास है, क्या भई, ni two positive से ni, कितना दे रखा है, minus का 0.23, इस value को अगर हम लोग solve करेंगे, बाकी तीनों condition में बनने वाला cell का reaction, non-spontaneous in nature होगा, clear है, तो answer हमारा कौन सा आ जाएगा भई, second, our answer is, second की first, second और third के case में, non-spontaneous process होगा, जबकि, fourth के case में process क्या हो जाएगा, बेटा, spontaneous, अब हमारे पास है, for a given cell reaction, the process is spontaneous, किसी भी cell अभिक्रिया के स्वतत होने के लिए क्या आवश्यक है, तो cell अभिक्रिया के स्वतत होने के लिए आवश्यक है कि उसका E-cell जो होना चाहिए, वो धनात्मक होना चाहिए, कुछ बच्चों ने E-naught cell धनात्मक किया होगा, E-naught cell धनात्मक केवल और केवल equilibrium condition पर होत और process क्या होगा भाई spontaneous होगा अगला हमारे पास equation दे रखा है एक हमारे पास PTCL2 SCL electrolyte के form में है और यह हमारे पास PTCL2 है simple सी बात है anode पर क्या होगा भाई PTCL2 हो जाएगा मतलब कि यह concentration cell का हमारे पास क्या हो गया example तो इसका अगर हम लोग लिखते हैं तो क्या हैगा E cell बराबर E naught तो बेटा 0 हो जाएगा 0-0.0591 upon 2 log of क्योंकि 2 electron का exchange होगा log of P1 upon क्या भाई P2 अगर हमें equation को अगर इस equation को हमें positive करना है मतलब कि हमें E cell को अगर positive करना है तो E cell कभी positive हो सकता है जब P2 will be greater than क्या हो भाई P1 मतलब pressure of gas at cathode is greater as compared to pressure of gas at anode अगर होगा कभी हमारे पास E cell क्या होगा भाई positive आएगा और जब E cell positive आएगा तभी process क्या होगा बेटा spontaneous मतलब हमारा answer कौन सा सही हो जाएगा third अगला question हमारे पास आया कि ZNS मतलब कि ZNS solid है twice of H positive है ZN2 positive और hydrogen gas को produce कर रहा है हमें इस reaction के लिए क्या calculate करना है इस reaction का हमें effect देखना है कि जब S2SO4 को हम लोगों ने बढ़ाया तो अगर इस reaction का मैं E not ले लूँ E cell ले लूँ तो E cell बराबर हो जाएगा कितना बेटा E not cell minus 0.0591 upon 2 log of इधर क्या बन गया भई ZN2 positive का active mass और यह आजाएगा pressure of क्या भई H2 ठीक है अपन क्या आजाएगा भई H positive and concentration का क्या भई square ठीक है तो अगर मैं H positive की concentration को बढ़ाऊंगा तो H positive की concentration को बढ़ाने का मतलब जो E cell की value होगी वो क्या करेगी increase क्योंकि यह value क्या हो जाएगी positive हो जाएगी मतलब अगर इस positive की concentration को बढ़ाया जाता है तो e cell क्या होगा भई increase करेगा और अगर e cell increase कर रहा है तो e cell increase करने का मतलब reactant की concentration बढ़ेगी तो equilibrium किदार जाएगा भई forward direction में मतलब increase the emf of cell and shifted the equilibrium in right direction तो answer इसका कौन सा हमारा सही हो जाएगा third किलियर है हमारे पास एक galvanic cell है galvanic cell दे रखा है pti2 i negative fe2 positive fe3 positive से fe2 positive अब बोला है representation of the anode is incorrect anode का representation incorrect है मतलब बोला है anode का निरूपन क्या है भई गलत है और cell जो है वो work नहीं कर रहा है देखो भई anode का निरूपन तो बात समझ में आती है लेकिन cell की working depend किस पर कर रहा है cell की working depend करती ही concentration पर srp valuation पर तो cell work नहीं करेगा यह तो बात बिल्कुल गलत हो गई उसके बाद है fe3 positive fe2 positive i negative अगर यह तीनों concentration को 1m कर दिया जाए लेकिन साथी साथ e not cell और e cell के बराबर होने के लिए pressure of i2 भी क्या होना चाहिए बाई क्योंकि gas है यह भी तो आएगा equation में यह भी क्या होना चाहिए 180m होना चाहिए उसी condition पर हम लोग बोच सकते हैं कि e cell बराबर क्या आएगा बाई e not cell अब अगर हम लोग यहाँ पर देखें तो representation में कुछ इस तरह से लिख सकते हैं i2 को हम लोग लिख सकते हैं कि बाई i negative anode के form में i negative convert in form of i2 मतलब iodine जो है iodide iron जो है वो oxidize into i2 होगा और fe3 positive it gets reduced to fe2 positive होगा बिलकुल सही है मतलब हमारे पास जो equation है हमारे पास जो answer आएगा वो क्या है थार्ड आएगा पहला दूसरा नहीं हो सकता तीसरा हमारा possible answer होगा मतलब हमारा answer क्या आजाएगा थार्ड अगला question हमारे पास दिया हुआ है हमारे पास है यह equation दे रखी है और हमसे कह रहा है e0 cell हमारे पास given है और क्यक्यू की valuation हमें calculate करनी है तो बैटा हमें पता है कि equilibrium condition पर हमारे पास e cell क्या हो जाता है 0 जब e cell 0 हो गया तो value क्या आ गई 0 बराबर e0 cell minus 0.0591 upon number of electron exchange 2 log of क्या आ जाएगा k equilibrium ठीक है इसको लेखेंगे तो आ जाएगा e0 cell बराबर दोनों तरह positive आ जाएगा 0.0591 upon 2 log of k equilibrium ठीक है यहाँ पर value को put करोगे तो यह आ जाएगा हमारे पास कितना दे रखा है minus का 0.34 minus का 0.34 हमारे पास given है यह हमारे पास है 0.0591 upon क्या बाई 2 और यह हो जाएगा log of k equilibrium इसको हम लोग इधर की valuation में transfer कर सकते हैं ठीक है minus वाला इधर आ जाएगा हमारे पास तो इसको solve करके जब answer निकालोगे इसका cost of electricity production of the x liter of h2 at ntp at cathode is x then the cost of electricity production for the x liter of o2 at the y हमें कुल मिला के यहाँ पर charge को calculate करना है तो जब h2 produce होगा तो कैसे produce होगा h positive convert in form of charge और इस समय जो cost है वो कितनी है भाई दो electron charge विलेए चाहिए अगर o2 produce करना है तो o-2 convert in form of o2 release क्या भाई 4 electron तो जितना यहाँ पर चाहिए उस से just यहाँ क्या चाहिए double तो अगर इसको मैं x ले लूँ तो यह क्या हो जाएगा बेटा 2x मतलब answer क्या हो जाएगा first हमारे पस question है कि हमने current 0.1 ampere का pass किया है 965 second के लिए जिससे copper positive ion solution में जिससे की copper का depositation जो हो रहा है वो 0.03175 के form में हो रहा है इतना deposit हो रहा है हमें current efficiency या efficiency अब current को calculate करना है तो पहले हम लोग यह देख लेते हैं कि इस current को इतने time के pass कराने पर exactly कितना copper हमारा deposit होना चाहिए तो copper deposit कैसे हो रहा है Cu positive plus 1 electron convert in form आप क्या भाई Cu तो deposit होना कितना चाहिए W is equal to होता है MIT upon N into 96500 ठीक है तो यहाँ पर M की value copper का कितना है 63.5 63.5 I की valuation कितनी है 0.1 ampere और time हमने दिया है 965 second divided by n factor 1 और यह हो गया हमारे पास 96500 ठीक है अब देखो बेटा यहाँ से अगर हम लोग calculate करें तो 0.1 से हम लोग कह सकते हैं कि यह और यह तो हो गया cancel यह हो गया नीचे कितना आ गया 1000 तो हमारे पास value आ जाएगी कितनी भाई 0.1 नीचे आ जाएगा ना तो यह हमारे पास आ जाएगा कितना 63.5 इंटू 10 पावर आफ माइनस 3 गा इतना deposit होना चाहिए लेकिन exactly deposit कितना हो रहा है 0.0375 175 जो अगर हम लोग निकालेंगे तो इसका क्या है भाई जस्ट आधा आएगा तो यहाँ पर जो current efficiency है वो कितनी है भाई 50% अगला question हमारे पास दे रखा है current of current passes from the 2 volt meter connected in a series मतलब second law of ferrade हम लोग directly use करेंगे the first volt meter contain xSO4 and the second volt meter contain y2SO4 हमारे पास दे रखा है तो यहाँ से अगर हम लोग देखे तो x किसमें जा रहा है भाई x2 positive except 2 electron convert in form of क्या भाई x तो इसकी n की valuation n1 बराबर कितना आ गया 2 और अगर हम लोग देखे वाई तो y तो किसमें था भाई y positive में था एक electron को accept कर रहा है किसमें convert हो रहा है y में तो n की value कितनी आ गई n2 की valuation आ गई 2 अब अगर हम लोग यहाँ पर formula लगा दें w of x upon w of y बराबर हमारे पास आ जाएगा e of x upon क्या बेटा e of y e of x की जगे पर लिख सकते हैं यहाँ पर हम लोग m मतलब molar mass से atomic mass of x upon atomic mass of क्या भाई atomic mass of y into इसका हो जाएगा क्या भाई y का into क्योंकि हमारे पास equivalent rate बराबर क्या होता है atomic mass upon n factor into upon क्या हो जाएगा n1 अब देखते हैं क्या दिया हुआ है हमसे कह रहा है जो ratio है x और y का वो कितना है 2 is to 1 ratio कितना है 2 is to हमारे पास कितना दे रखा है 2 is to हमारे पास है 1 यह ratio हमारे पास कितना दे रखा है यह factor 1 आएगा यह हमारे पास है 2 is to 1 into यह कितना आ गया बेटा 1 upon कितना वाई 2 cancel out हो जाएगा answer आ जाएगा 1 is to क्या बेटा 1 इसका in factor 1 दिया दुआ था तो यहाँ पर answer क्या आ जाएगा first अगला question है current of 9.95 ampere following for the flowing for the 10 minute depositing of the 3 gram of the metal the equivalent weight of metal calculate करना है तो यहाँ से हमनों को formula पता है w बराबर हमारे पास होता है e i t upon 9 6 5 double 0 यहाँ पर e निकालेंगे तो e बराबर आ जाएगा w into 9 6 5 double 0 and that should be divided by kya बेटा i into kya बेटा t now put the value हमारे पास weight कितना आया है बेटा 3 gram तो 3 gram weight हो गया into 9 6 5 double 0 upon हमारे पास i i कितना दे रखा है 9.95 ampere और 10 minute है हमारे पास time तो 10 into क्या कर दिया भाई 60 और इसको अगर हम लोग calculate कर लें यहाँ से तो हमारे पास answer जो आ जाएगा वो आ जाएगा क्या भाई 48.5 answer हमारा कौन सा calculate सही होगा answer number 4 हमारे पास दे रखा है the ratio of weight deposit of x y z on passing of the electric charge in the ratio of 1 is to 2 is to 3 respectively is 3 is to 2 is to 1 ठीक है तो equivalent weight is equal to होता है molar mass upon क्या भाई n factor m जो है वो mass है जो deposit हो रहा है तो अगर मैं e of x निकालू तो e of x कितना आ गया बेटा e of x charge कितना flow किया 1 deposit कितना हुआ 3 तो ये आ जाएगा हमारे पास 3 upon 1 का ratio ठीक है इसको हम लोग लिख सकते हैं ratio के terms में ले रहा है इसको a भी मान सकते हैं यहाँ पर हमने ले लिया e of y तो ये कितना आ गया बेटा 2 by 2 2 by 2 और ये आ गया हमारे पास कितना बेटा 1 by 3 e of z कितना आ गया 1 by 3 इसको अपन a के terms में भी ले सकते हैं कि 3a 2a और ये हो गया 1a तो इसको अगर हम लोग लिखे तो e x is to e y is to क्या बाई ez बराबर कितना आ जाएगा 3a is to 2 or 2 cancel a आ जाएगा is to कितना आ जाएगा बेटा हमारे पास a by 3 3 का multiplication करेंगे तो क्या आएगा 9 is to 3 is to 1 और अंसर हमारा कौन सा correct हो जाएगा 4th किलियर है अगला question है the charge production butane oxygen fuel cell if 2 mole of butane is consumed बेटा देखो butane half cell का मतलब हो गया C4 H10 plus क्या बेटा O2 that will be give CO2 plus water ठीक है अब यहाँ पर अगर हम लोग बैलेंस करें तो कार्बन हो गया 4 hydrogen हमारे पास 10 है तो यह हो गया 5 oxygen total हो से कितना हो गया बेटा 8 और 8 और 5 कितना हो गया 13 तो इसको हम लोग लिख सकते हैं 13 by 2 O2 ठीक है अब कहा रहा है कि अगर इसके 2 moles है अगर इसके 2 moles होंगे तो अब्यसी बात है O2 के कितने moles आ जाएंगे बेटा O2 के 13 moles आ जाएंगे ठीक है ना अब मैं पता है कि 1 mole O2 के लिए जो end factor आता है वो कितना आता है 4 क्योंकि O-2 convert किसमे होता है O2 और क्या release करता है 4 electron तो एक mole के लिए 4 mole electron का flow है 4 mole electron को हमें जोरत पड़ता है या consumption होता है तो 13 mole के लिए कितना आ जाएगा बेटा हमारे पास 52 mole of electron और 52 mole of electron को अपन क्या लिख सकते हैं 52 क्या बेटा फैराडी तो आंसर क्या आ जाएगा बेटा फूर्थ The resistance of 50 ohms is restricted when the two electrodes are suspended into the beaker containing a dilute solution a strong electrolyze such that exactly half cell then submerged into the so as given if the solution is diluted by adding up pure water then the complete negligible conductivity है then the new resistance question बहुत बड़ा लेकिन आंसर बहुत छोटा ठीक तनुपरबल वेक्दे था आधे डूबे हुए थे इलेक्ट्रोड 50 ohm मेगा माना गिया सुद्ध पानी को डाला और हमने संबस करके इसको पूरी तरीके से क्या कर दिया भाई फिल-फिल कोई परिवर्तन नहीं मतलब जो हमारे पास प्रतिरोध होगा वो भी अभी क्या रहेगा भाई इंटू क्या भाई जी तो जी बराबर हमारे पास क्या आ जाएगा कपपा इंटू क्या बेटा आर और अगर हम लोग कपपा और आर की वैलू को पुट करके आंसर निकालेंगे तो आंसर हमारे पास आ जाएगा 0.616 सेंटीमिटर इंवर्स क्लिए रहे बेटा question है the equivalent conductance of n by 10 NaCl solution is 10s power minus 2 साइमेंस meter square equivalent inverse और हमारे पास cell का resistance given है और हमें cell constant डिकालना है तो बेटा क्योंकि हमारे पास यह meter square में given है और यह जो हमारे पास normality होती है यह हमारे पास liter के times में आती है तो यहाँ पर equation हमारे पास बनेगी lambda n बराबर कपा into 10s power of minus 3 divided by normality, चिक है, तो यहाँ पर हमारे पास आ जाएगा कपपा, कपपा कितना की मैंने बेटा, कपपा हमारे पास है, टेंस पावर माइनस टू, के टंस में हमारे पास valuation है, और यह तो हमारे पास दे रखी है, क्या भई, equivalent conductance दे रखी है, तो equivalent conductance हो गई हमारे पास टेंस पावर माइनस टू, इन्टू कपपा, इन्टू क्या भई, टेंस पावर माइनस ट्री, अपान एन, एन कितना दे रखा है, वन बाई टें, तो वन बाई टें का मतलब हो गया, पॉइंट वन, तो यहाँ से हमारे पास पॉइंट रही हो गया, टेंस पावर माइनस ट्री तो कपपा is equal to हमारे पास कितना आ गया कपपा is equal to हमारे पास आ गया भई 1 अब हम सबको पता है कपपा बराबर होता है 1 upon R into cell constant G तो यहां से अगर हमें R पता है तो कपपा into R बराबर कितना आ गया G तो यहां से कपपा कितना है 1 और R कितना दे रखा है 50 तो यहां से हमारे पास G की वैलोइशन कितनी आ जाएगी G बराबर आ जाएगा 50 मतलब आंसर आ जाएगा 50 मीटर इंवर्स अगला कोशन हमारे पास given है अगला कोशन है For NACL solution which of the following quantities get 0 As NACL concentration goes to 0 NACL billion के लिए निम्न में से कौन सी रासी NACL की सांगरता के सून की और जाने पर सून की और अग्रसर होगी मतलब concentration बढ़ाने पर किस value की क्या किस quantity की value जी होगी वो क्या करेगी सीधे सीधे decrease तो हम सभी को पता है अगर हम लोग concentration बढ़ा रहा है तो dilution increase concentration अगर क्या कर रहा है भई concentration decrease हो रहा है तो dilution क्या हो रहा है बढ़ रहा है और concentration increase करने पर dilution बढ़ेगा concentration को अगर decrease करने हैं तो इसका मतलब dilution को बढ़ा रहे हैं तो dilution जब बढ़ती है तो dilution के बढ़ने पर हम लोग बोलते हैं कि भई dilution के बढ़ने पर कपा की value भी क्या करती है भई decrease करती है मतलब k tends to क्या हो जाएगा zero मतलब हम लोग बोच सकते हैं कि specific conductance क्या हो जाएगा zero की तरफ move करेगा क्योंकि dilution बढ़ने पर कपा की value क्या करती है decrease तो answer हमारा कौन सा आ जाएगा second अगला question है हमारे पस potass lm potass lm का formula होता है k2so4 dot al2so4 whole thrice dot हम लोग ले ले लेते हैं क्या बई 24 क्या बई h2o यह हमारे पास होता है potass lm का formula ठीक है यहाँ से अगर हम लोग निकालेंगे तो हमारे पस ions consequence आ जाएंगे बिटा twice of k positive ठीक है साथ में क्या आ जाएगा so4 of minus 2 यहाँ से निकालोगे तो हमारे पास क्या आएगा बई यहाँ आ जाएगा twice of al3 positive और यहाँ से आ जाएगा so4 minus 2 का कितने charge बई 3 ions तो यहाँ पर 2 ions इसके हो गए sulphate के हमारे पास total charge आयन हो गए तो अगर हम लोग lambda M infinity of potassium निकालेंगे तो हमारे पास हो जाएगा 2 into conductance अब क्या बई potassium आएं तो यह आ जाएगा 2 number of mole conductance कितनी थी 73.5 plus sulphate के कितने दे रखे हैं हमारे पास aluminium की कितने हैं बई 2 हैं तो इसको लिख सकते हैं 2 into कितना बई 198 198 plus sulphate के total कितने आयन्स हो गए 4 तो 4 into हमारे पास कितना आ गया 160 यहां से हम लोग निकाल लेंगे क्या बई lambda molarity हमें निकालना क्या है equivalent conductance हम सभी को पता है कि infinity equivalent conductance जो होती है equivalent conductance वह infinite dilution per molar conductance divide by क्या होता है n factor और इसका अगर हमें n factor निकाल ला है तो टोटल positive charge पकड़ लो यह total negative charge पकड़ लो positive charge यहां से कितना आ गया दो यूनिट यहां से कितना आ गया भई 6 unit तो टोटल इसका n factor कितना आ गया भई 8 तो यहां से अगर हम लोग lambda infinity m lambda infinity m divided by 8 कर देंगे तो हमारे पास equivalent conductance की valuation आ जाएगी और वो answer आएगा 144 145.6 clear है अगला कुशन दिया हुआ है the acetic acid titrate with NaOH which of the following statement is correct बेटा देखो acetic acid का titration का मतलब हो गया acetic acid में हम लोग NaOH को मिला रहे है यह acetic acid है और इसमें हम लोग लगातार किसको डालना है भाई NaOH को जिससे बन रहा है sodium acetate plus क्या निकलना है water ठीक है लगातार हम लोग NaOH को मिलाते जा रहे है जब हम लोग acetic acid में NaOH को मिलाएंगे तो सबसे पहले ions dissociate होंगे और वहाँ पर हम लोग कह सकते हैं कि salt का formation होगा मतलब ions के number के बढ़ने के साथ और salt के formation के होने के साथ होने की वज़े से सबसे पहले जो conductivity है वो क्या करेगी भाई slowly increase करती है धीरे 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 बढ़ती है लेकिन जैसे ही end point आ गया मतलब titration खतम हो गया अब सीधे सीधे OH negative ion की concentration बढ़ रही है और OH negative ion की concentration का मतलब हो गया बढ़ने का मतलब की conductivity का sharp increasement start हो जाएगा मतलब हमारे पास correct answer क्या आ जाएगा first conductance increases slowly upon to the बोल सकते हैं की on the equivalence point and then क्या हो जाएगा increases rapidly या sharply increasement दिखाई देना start हो जाएगा मतलब answer हमारे पास कौन सा आ जाएगा बिटा third अगला कुशन है मारे पास the spoon of copper metal copper metal के चमच को लिया और उसे ferrous sulphate में हम लोगों ने डाल दिया मतलब कुछ इस तरह से लिख रहे हैं की copper और F.E.SO.4 आपस में connection में आ रहे हैं तो क्या होने जा रहा है हमें पता है copper का srp जादा है और F.E. का srp क्या है कम electro chemical series में iron उपर है और copper क्या है नीचे हर समय उपर वाली metal नीचे वाली metal के salt से नीचे वाली metal को reduce करती है मतलब displace करती है लेकिन यहाँ पर माजरा थोड़ा सा उल्टा है चीज बिल्कुल उल्टी दिखाई दे रही है हम copper से F.E. को displace करना चाहे रहे है जो की possible नहीं है मतलब no reaction will take place and you get your answer क्या भई fourth हमारे पस अगला है electrode potential का data given है electrode विवो की सूचना एक दी गई है हमारे पास और ह हम से कह रहा है इसके base पर हमें क्या बताना है कि इनका increasing order of reducing power मतलब अपचायक शमता को compare करना है बेटा देखो हम लोग सभी को पता है कि reducing power या अपचायक शमता reducing power जो होती है reducing power is inversely proportional to क्या भई SRP and directly proportional to क्या भई SOP ठीक यहाँ पर जो हमारे पस potential given है वो सब के सब ये भी reduction है य ये भी reduction है और ये भी ये क्या है भाई oxidation के terms में तो अकर हम लोग इनको order में arrange कर लें तो हमें सबसे अदा दिखाए देगा कि aluminium का SRP सबसे कम है then Fe2 positive का SRP है then BR negative का SRP है मतलब हम लोग कह सकते हैं कि aluminium सबसे powerful reducing agent होगा then Fe2 positive होगा then क्या होगा भई Fe3 positive के terms में valuation आएगी मतलब answer हमा is for the electrolyte in the which of the following chemical reaction निम्ण में से KCL का उपयोग लमण सित्व के रूप में किसके वैद्द अबगटन में किया जा सकता है सही बात है KCL हर समय salt bridge के form में उनके साथ या उन metal और metal के salt solution के साथ में use किया जा सकता है metal और metal के salt को electrolyte के form में use किया जा सकता है जिन metal से उसका precipitate नहीं बनता मतलब जिसके chloride का precipitate possible नहीं होता और हम लोग बोल सकते हैं कि भाई हमारे पास जो Cu है ना तो उसका precipitate बनेगा ना ही AU का precipitate बन सकता है मतलब copper और जो हमारे पास AU है वो KCL के साथ precipitate form नहीं कर सकते क्योंकि वो क्या है भाई नीचे की तरफ है इसक का मतलब answer क्या आ जाएगा भाई C मतलब copper SO4 copper और Cu SO4 और AECL 3 और AU का जो cell है वहाँ पर KCL को हम लोग as electrolyte use कर सकते हैं क्योंकि वहाँ पर precipitate formation नहीं होगा अगला कुशन हमारे पास है कह रहा है कि हैने electrolyte containing AG, AGNO3, AG अब बोला है the current is past the concentration of AGNO3 बेटा यह तो कहानी कुछ इसी तर electrode ले लिए है और यहाँ पर हमने क्या किया भाई AGNO3 को डाला तो यह AG oxidize और यहाँ से AG reduce मतलब जितना gram equivalent AG का anode से हटेगा उतना ही gram equivalent AG का cathode पर deposit होगा in short कह सकते हैं कि concentration of AGNO3 क्या रहेगी remain same अगला है copper sulfate को हमने पेटी electrode पर किया तो copper sulfate की electrolysis का मतलब CuSO4 को यहाँ पर किया तो क्या बना Cu2 positive plus SO4 minus क्या भाई 2 और साथी water भी dissociate होगा क्या बनाएगा H positive plus OH negative ठीक है copper और H positive में से copper जाएगा मतलब H positive की concentration लगातार बढ़ती जाएगी sulfate और OH negative में से कौन जाएगा भाई OH negative जाएगा मतलब जब electrolysis हो रही है तो H positive water के dissociation के साथ water के dissociation से बनने वाले H positive solution में लगातार बढ़ रहे हैं कि OH negative जो है वो लगातार consume होते चले जा रहे हैं क्योंकि उनका हम लोग बोल सकते हैं कि उनका oxidation take place करेगा क्योंकि sulfate और oxidation नहीं होगा दोनों के बीश में अब OH negative और sulfate दोनों होते हैं तो oxidation take place करता है कि इसका भाई OH negative ions का take place करता है इसका मतलब H positive ion की concentration लगातार बढ़ने का मतलब pH क्या करेगा लगातार क्या करेगा भई decrease current of 9.65 ampere pass through a solution of NACL using the suitable electrode और यहां से हमने 1000 second के लिए किया हमारे पास एने ओच का during the electrolysis बताना है ठीक है तो मैटा देखो यहां पर water electrolyze होके बनाएगा H positive से बनेगा और plus क्या भई OH negative दो OH negative ले ले लेते हैं तो यहां से आएगा twice of H2O plus two electron यह बनाएगा क्या भई H2 gas हम सभी को पता है sodium आन नहीं जाएगा hydrogen gas release होगी और plus क्या बन जाएगा twice of OH negative ठीक है मतलब 2 mole electron के consumption से 2 फैराडे के consumption से 2 mole क्या बनाएगा भई OH negative ठीक बात है अब यहां से निकालें कितना चार्ज या कितने फैराडे हुए तो नंबर आफ एराडे नंबर आफ एराडे क्या जाएगा भई चार्ज अपॉन 965 00 चार्ज कितना है 9.65 into 1000 टाइम दे रखा है अपॉन 965 00 ठीक है भई तो यहां से वेलू आ जाएगी 0.1 मतलब 0.1 पैराडे क्या हुआ भई यूज हुआ एक मोल OH निगेटिव के लिए एक मोल OH निगेटिव के लिए कितने भई होते हैं 1 पैराडे तो इसका मतलब 0.1 पैराडे से कितना बनेगा भई 0.1 mol of क्या बिटा OH निगेटिव और जितने OH निगेटिव उतने ही Na positive मतलब number of NaOH number of mol of NaOH बराबर क्या आगया 0.1 तो यहां से मास निकालो तो मास क्या आजाएगा mol 0.1 into molar mass 40 और आपका answer आएगा क्या भई 40 का करोगे तो कितना आजाएगा भई 4 gram तो answer कौन सा आजाएगा बिटा question number 29 है the discharging of a lead storage battery cell sulfuric acid क्या density में क्या परक पड़ेगा देखो discharging में PbS solid होता है PbO2 H2SO4 के साथ react करता है H2SO4 के साथ react करता है बनाता है PbSO4 plus cabin water तो यहाँ पर सीधे-सीधे H2SO4 consume होता है जिसकी वैसे discharging में H2SO4 की density क्या करेगी regularly decrease अगला question है which has the maximum conductivity किसके अंदर conductivity सबसे आदा है तो जिसके सबसे ज़्यादा number of ions उसकी conductivity क्या भई सबसे आदा इस वाले option को तोड़ोगे तो 3 CL बाहर आएंगे यह बनेगा CRNS3 whole 6 इस पर आजाएगा plus 3 plus 3s of CL negative total number आप 4 ions आ रहा है चार ions प्रेड्यूस हो रहा है इसका मतलब यह सबसे maximum conductivity क्या करेगा भई रिप्रेजेंटेट हमारे पास यहां पर question जो दिया हुआ है वो है AG अब्लिक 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 और CL लिगेटिव अब्लिक सील ठीक है AG से AG ब्लिक यह हमारे पास लोग यहां पर लिखते हैं तो लिख सकते हैं E cell is equal to 0.0 यहां पर आ जाएगा E naught cell minus 0.0591 upon 1 log of क्या भई AG positive concentration at anode upon AG positive concentration at cathode E naught cell 0 हो गया क्योंकि एक AG का ही oxidation और AG का ही reduction साथी दे रखता है कि MF of cell भी 0 तो यह भी 0 हो गया तो क्या मैं लिख सकता हूं कि AG positive ion concentration at anode बराबर AG positive ion concentration at क्या भई cathode आप देखो भीटा AG positive ion concentration अगर हमें anode पर निकाल लिए तो anode पर हमारे पस क्या था AGBR तो यहां पर हम लोग AGBR का KSP लिखेंगे तो AGBR का KSP हो जाएगा AG positive plus BR negative मतलब हम लोग यहां पर लिख सकते हैं कि AG positive concentration at anode बराबर KSP of क्या भई AGBR upon BR negative concentration ठीक है इसी तरह से AG positive concentration at cathode बराबर KSP of क्या भीटा AG CL divided by क्या भई CL negative concentration और हमें ratio को calculate करना है किसका भई AG positive तो इस values को अगर हम लोग दोनों को यहां पर put कर दें तो इस value को finally हम लोग क्या लिख सकते हैं भई इसको erase करते हैं थोड़ा सा इन दोनों को बराबर हम लोग कर दें तो क्या लिख सकते हैं यह लिख सकते हैं हम लोग क्या भई क्या भई KSP of AGBR divided by BR negative concentration बराबर KSP of AGCL divided by CL negative concentration और इसका ratio लेना है मतलब किसका किसका ratio चाहिए हमें BR negative वर्सस CL तो यह BR versus CL negative आ जाएगा BR negative concentration upon CL negative concentration बराबर KSP of AGBR divided by KSP of क्या भई AG CL और यहाँ पर हम लोग values put कर सकते हैं कौन सी भई 5 into 10th power minus 13 जो कि हमारे पास AGBR के लिए है और 1 into 10th power of minus 10 जो कि हमारे लिए किसके लिए है भई 1 हमारे पास किसके लिए है वन into 10th power minus 10 हमारे पास given है किसके लिए AGCL के लिए और इन values को जो आप put कर दोगे तो आपको आपको final answer मिल जाएगा 1 upon 200 के terms में और 1 upon 200 को अगर हम लोग 100 से multiplication आप क्या दे रखा है multiplication report your answer by multiplying of multiplying of evaluation हमारे पास मिल जाएगी 1 upon क्या भई 200 AGCL के लिए ठीक है भई क्योंकि यहां पर हमारे पास है 5 into 10th power minus 13 ठीक है तो इसको अगर हम लोग report करें 100,000 से multiply करें तो 1000 upon 200 मतलब answer क्या आजाएगा भईटा 5 के लिए रहे पेटा करें हम लोग electrolysis करेंगे इसकी तो यह हमारे पास sodium acetate दे रखा है sodium acetate इस question में produce होके क्या बनाएगा भई C2 यहां से बन जाएगा हमारे पास H6 C2H4 और 7 में बनेगा CO2 CO2 के हमारे पास 2 mol बनेंगे equation को balance करोगे और 7 में क्या निकलेगा hydrogen gas ठीक है भई तो यह बनेगा हमारा anode पर और यह gas बनेगी कहां पर भई cathode पर तो ratio ले लोगे तो anode पर total gas क्या हो जाएगी तीन और इसके mole कितने हो जाएगे बिटा हमारे पास इसके mole आ है एक तो ratio आजाएगा 3 is to 1 मंतव answer आजाएगा क्या भई 3 हमारे पास equation दे रखी है जड़ेन OH negative जड़ेन OH whole 4 ठीक है अब इस equation का हमें क्या निकालना है equilibrium constant evaluation को count करना है ठीक है भई तो सबसे पहले तो हम लोग इस equation का निकालेंगे क्या भई इस equation का निकालेंगे हम लोग del G I think सभी लोग del G को calculate कर लेंगे del G1 प्लस del G2 के terms में देखो जड़ा यहाँ पर हमारे पास इधर चाहिए जड़ेन और इधर क्या है भई और यहाँ पर हम लोग कर सकते हैं del G बराबर क्या भई del G1 minus of क्या भई del G2 यहाँ से हमारे पास क्या आ जाएगा del G clear रहे del G यहाँ से निकालेंगे तो यह हमारे पास क्या आ जाएगा del G और del G के साथ में हम लोग value put कर देंगे वही अपनी 2.303 RT log of क्या भई के equilibrium और यहाँ पर जब हम लोग हीस वाली del G की elevation को put करके k equilibrium निकालेंगे तो clay equilibrium हमारा आ जाएगा 10s power 20 के terms में हमारे पास value है 10s power x तो x की value कितनी आ जाएगी 20 I think solve हो जाएगा answer इसका कितना आ जाएगा बेटा 20 Excel reaction हमारे पास work कर रहा है cell का EMF हमारे पास दे रखा है 1.2 volt temperature 45 degree centigrade the cell EMF is become 1.718 assuming del S not will be constant this temperature range इस temperature range के लिए हम लोग temperature हमारे पास क्या है T1 बराबर है 25 और T2 बराबर कितना दे रखा है 45 ठीक है हमारे पास E1 की valuation दे रखी है कितनी 1.2 और E2 की valuation हमारे पास कितनी है बेटा E2 के valuation है 1.718 ठीक है तो एक formula आप लोगों ने पढ़ा था जब को del S को calculate करना होता था तो हम लोग formula यूज करते थे del S is equal to del S not या del S not is equal to NF D by DT ठीक है NF D by DT में D की valuation को put करो DT की valuation को put करो N की valuation हमारे पास कितनी है दो दे रखी है तो यहां से हमारे पास जो S की value आएगी वो आजाएगी 5000 जूल पर मोल के terms में और हमें answer किसमें निकालना है जूल पर केल्विन के terms में answer चाहिए किलो जूल में तो हमारे पास answer कितना आजाएगा बेटा 5 यो nearest answer integer is 5 answer कितना आजाएगा बाइग 5 के विल वैल्यू डेई अपॉन डीटी को put करना है हमें सीधा फॉर्मूला लगाना है डेलस इस इक्वल टो एनम डीवाई डीटी के लिए रहे हमारे पास है लेमडा इंपिनिटी आफ मोनो बेसी के सिट दे रखा है और उसकी एक कंसेंट्रेशन पर लेम्डा एंब रखा है पी ह कैलकुलेट करना है बिटा अगर हमरे पास ओनो बेसी के सिट है मतलब ए ए एच कनवर्ट इन फॉर्मप उपी कैसी है तो क्या हो गया ह एच पॉस्टिप प्लस ए माइनस तो अगर हमें इसकी concentration मिल जाए दो कि इसके परावर होगी भाई c alpha alpha की value को calculate करने का तरीका याद होगा lambda m upon lambda infinity m होता है मतलब infinite dilution और lambda infinity क्या हो गया infinite dilution और lambda m क्या हो गया definite dilution तो definite dilution पर concentration कितनी है 3.907 upon 390.7 तो यहाँ से हमें क्या निकालना है alpha की value को calculate करना होगा अगर हम लोग alpha की value को यहाँ से calculate कर लेंगे alpha की value को इधर से calculate करेंगे ठीक है ना भई ठीक है alpha की value को इधर से calculate कर लेंगे और alpha की value को calculate करने के बाद में हम लोग सीधे formula लगाएंगे pH बराबर minus of log of h positive concentration minus of log of क्या हो जाएगा भई c alpha c concentration दे रखी है 0.01 alpha उदर से मिल जाएगी और हमें आपर pH calculate करके answer आजाएगा कितना भई 4 4 answer हमारे पास pH का calculation का आजाएगा हमारे पास question है the conductivity of the solution 0.1 M B A N O 3 and 0.2 M A G N O 3 solution ठीक है अब हमसे क्या कह रहा है कि यहाँ पर हमें lambda infinity या lambda not of इसको calculate करना है जबकि हमारे पास conductivity दे रखी है solution की ठीक है भई conductivity दोनों solution के मिलने के बाद दे रखी है तो मतलब kappa of solution कappa of solution बराबर हम लोग लिख सकते है kappa of AG positive iron plus kappa of कappa of हमारे पास क्या भई BA2 positive iron plus kappa of क्या भई NO3 negative iron ठीक है अब याद होगा भी पीछे भी किया था है यह हमारे पास meter inverse में है तो lambda M बराबर हम लोग यूज़ करेंगे kappa into 10s power minus 3 divided by हम लोग कह सकते हैं कि सीदे सीदे क्या भई concentration of iron यहाँ पर क्या आजाएगा concentration या M तो kappa बराबर कितना आजाएगा lambda M into molarity upon 10s power minus 3 मतलब यहाँ पर put करोगे तो बिटा आजाएगा कि आप solution 5.3 है बराबर kappa of AG positive का of AG positive का मतलब हो गया lambda not of AG positive into concentration of AG positive divided by 10s power minus 3 is equal to यहाँ आजाएगा plus lambda not of क्या भई B A 2 positive plus concentration of B A 2 positive divided by क्या भई 10s power minus 3 plus यहाँ से आजाएगा lambda infinity lambda not of NO3 negative plus NO3 ion concentration divided by 10s power minus 3 हमें इस value को क्या करना है calculate हम लोग value put करेंगे concentration of B A NO3 concentration of B A NO3 में B A तो B A की concentration 0.1 ले लेंगे concentration of AG NO3 तो AG की concentration 0.2 ले लोगे यहाँ पर जब dissociate करोगे तो यहाँ से 0.2 क्योंकि B A NO3 B A NO3 का whole twice जब dissociate होगा तो क्या बनाएगा B A 2 positive plus twice of NO3 minus मतलब अगर इसका mole 0.1 बना तो इसका 0.0.0 0.0 0.0 कितना बन गया भाई 0.2 mole यहाँ से आ गए 0.2 mole यहाँ से आ गए इसकी concentration कितनी आ गए 0.4 mole तो इसकी concentration 0.0.2 mole BA 2 positive की concentration 0.1 mole और NO3 positive and की concentration 0.4 mole इन सभी values को put करके answer को find out करोगे तो सीदे सीदे हमारे पास आ जाएगा तो यहाँ से हमारे पास lambda 0.0 मतलब की molar conductance of nitrate ion हमें मिल जाएगा 7 कितना आ जाएगा भाई 7 after multiplication of 1000 के लिए रहे तो आपको answer आ जाएगा क्या भाई 7 के वी किल आपको values को put करना है अब हमारे पास क्या दे रखा है हमारे पास है the saturated solution of agcl 25 degree centigrade पर हमारे पास कपा given है ठीक है वाई centimeter inverse के form में और यहाँ पर हमारे पास conductance दे रखी है water की और यह lambda infinity हमारे पास दे रखा है किसके लिए यह दे रखा है agcl solution के लिए और हमें आपर solubility in millimoles को calculate करना है ठीक है तो यहाँ पर हम लोग क्या कर सकते हैं कि सबसे पहले हमारे पास दयाखा है for the saturated solution of agcl o3 यहाँ पर कपा h2o के लिए कपा given है हमारे पास और agcl का यह given तो सबसे पहले हमारे पास जो saturated solution बना होगा वो किससे बना होगा बेटा agcl और water से जिससे मिलकर के क्या बना होगा solution ठीक है तो मुझे अगर agcl की कपा चाहिए तो कपा ओफ agcl बराबर कपा solution माइनस कपा ओफ मैं क्या करूंगा भाई water यह मेरे पास आ जाएगा कपा agcl then मैं पूट करूंगा lambda m बराबर हम लोगों को पता होता है कपा इंटू 1000 अपान solubility solubility मतलब हो गया मोल पर लीटर में तो यहाँ पर हमारे बस lambda इंफिर्ट दे रखा है कितना 138 यह valuation है lambda not of agcl हमारे पास 138 दे रखा है कपा हम लोगों ने निकाला तो कपा कैसे निकालेंगे इस से इसको सब्टेट कर देंगे मतलब 3.4 इंटू 10 पावर आप माइनस 6 माइनस कितना भई 2.02 इंटू 10 पावर आप माइनस 6 और इंटू क्या हो जाएगा भई 1000 अपान solubility calculate करनी है यहाँ से solubility निकालोगे तो आएगा 1 इंटू 10 पावर आप माइनस 4 मोल पर लीटर और मोल पर लीटर को अपन मिली मोल पर मीटर क्यूब में अगर calculate कर रहे है तो कितना आजाएगा मोल पर लीटर 10s power minus 5 किसमे था mol per liter था कहा था mol per liter तो millimol per liter में कितना आ जाएगा 10 clear है तो answer आपका कितना आ जाएगा 10 clear है पिटे कुश्चन नमबरे पर गिवन है question number 8 estimate the electrode potential of a Daniel cell having 0 1M ZN2 positive originally and originally 1M Cu 2 positive after the sufficient ammonia is added to the cathode compartment to make the ammonia concentration 2M at equilibrium for given KF operation हमनों को निकाल दिया हुआ है और यह हमारे पास components है ठीक है अगर हमनों लोग यहाँ पर बात करें जो copper का complex बन रहा है copper का complex कैसे बना होगा बेटा Cu 2 positive plus 4 ammonia आपस में जुडे होंगे और इन्हों ने बना दिया होगा क्या बेटा Cu Ns3 whole 4 2 positive के ले रहा है ओके नाओ ओरिजिनली कंसेंट्रेशन हमारे पास कितनी थी बेटा 1 ठीक है तब यहाँ पर कंसेंट्रेशन हमनों ने क्या मान ली एक्स एस्यूम कर लिए और इसकी कंसेंट्रेशन ओरिजिनली तब क्या थी बेटा 0 कि नाओ इसकी कंसेंट्रेशन क्योंकि हमारे पास formation constraint टेन्स पावर क्यतना है विटा 12 है तो formation constraint टेन्स पावर तो भूने का सीधा सीधा मतलब है हम लोग कह सकते हैं कि यह लगबक पूरा का पूरा क्या हो गया होगा होगा खतम हो गया होगा यह कुछ amount में यह पूरा का पूरा dissolve हो गया ठीक है और उसके बाद में इसकी concentration 2 आ गई और इसकी concentration कितनी आ गई ठीक है अब यहाँ पर हम लोग KF से क्योंकि पूरा का पूरा co2 positive dissolve इस भी नहीं हुआ क्योंकि equilibrium formation के बारे में बात करें maximum amount में पूरा का पूरा convert हो गया तो यहाँ से अगर हम लोग co2 positive concentration निकाले तो क्या आ जाएगी बेटा co2 positive concentration बराबर हम लोग लिख सकते हैं इसका हम लोग के अफ लिख लेते हैं तो के अब बराबर आ जाएगा हमारे पास co2 ns3 whole 4 plus 2 upon concentration of ammonia ns3 whole 4 और concentration of co2 positive ठीक है equilibrium condition पर हम लोग concentration निकालते हों जोब यह पूरा पूरा formation हो गया तो यह इसको assume कर लेते हैं एजिम क्या कर लेंगे बेटा zero assume कर लेंगे ठीक है अब यहाँ से अगर हम लोग co2 positive concentration को calculate करें तो formation constant हमारे पास कितना गिवेल है वन इंटू 10s power कितना बेटा 10s power है 12 इंटू ammonia की concentration 2 2 power of कितना हम लोगों ने कर लिया भई ammonia की concentration 2 power of क्या हो जाएगा बेटा 4 upon co2 concentration हमारे पास क्या आ गई यहाँ से हम लोग co2 positive की concentration को क्या कर लेंगे बेटा calculate ठीक है और जब co2 positive की calculation हमारे पास calculate हो जाएगी तो हम लोग अब equation लिख सकते हैं क्या था हमारे पास cell हमारे पास क्या गिवें था cell हमारा था z n प्लस co2 positive gives z n 2 positive प्लस क्या भई co मतलब इसका अगर हम लोग e cell लिखेंगे तो e cell बराबर आ जाएगा e not cell कि माइनस 0.0591 upon 2 log of z n 2 positive concentration जो की गिवेल है और उसके बाद co2 positive and concentration जो की equilibrium condition पर complex formation के बाद में हमारे पास बची है हमारे पास जो e not cell है e not cell अपने पास कितना गिवेले बेटा 1.1 माइनस 0.0591 upon 2 log of महा से जो co2 positive and concentration calculate करके आप लोग लाओगे वह about करीब आएगी जा करके calculate आप कर लेंगे आएगी 6.25 into 10th power of minus 14 बहुत कम concentration होगी लेकिन पोटेंशल calculate करना है इसलिए हम लोग इसकी जोरत है हम लोग 0 को assume नहीं कर सकते ठीक है तो यहाँ पर आगया 1 upon 6.25 into 10th power of minus 14 और यह हमारे पास आजाएगा e cell e cell को जब solve करोगे तो value आएगी 0.71 और हमसे answer में कह रहा है कि give the answer by the multiplication of 10 तो आपका answer क्या बन जाएगा बेटा answer आजाएगा बेटा 10 into 7.1 and your answer is 7 okay got it बोला है the molar conductivity of 0.04 mgcl solution at this one ठीक है molar conductivity दे रहा की the conductivity cell which is filled with the magnesium chloride having the cross section area इतना distance between the electrode इतना दे रखा है if the potential between the electrode is 10 वोल्ड दन दा find out the current flow in milliampere जो current flow हुआ हमारा milliampere में उसे हमें क्या करना है भई calculate करना है ठीक है flow of current हमें calculate करना है in milliampere सही है okay तो सबसे पहले अपने क्या काम करते हैं यहाँ पर दे रखी है क्या भई concentration यहाँ पर क्या दे रखी है हमारे पास molar conductivity दे रखी है conductivity cell का सबसे पहले निकाल लेते हैं कपा तो कपा निकालने का तरीका सीधे-सीधे क्या हो गया भई centimeter inverse में तो कपा is equal to हो जाएगा lambda m into molarity divide by 1000 यह जब कपा आ जाएगा हमारे पास तो कपा के बाद में हम लोग क्या निकाल लेते हैं भई potential difference दे रखा है between the electrode electrode के बीश का potential difference है ठीक है electrode के बीश का potential given है अकर हमें resistance मिल जाए तो हमारा काम बन जाएगा तो कपा बराबर क्या होता है one upon r into क्या भई l upon a distance दे रखी है area दे रखा है यहाँ से क्या निकाल लो भई resistance निकाल लो resistance निकल करके हमारे पास potential difference भी given है तो हम लोग यहाँ से किसको निकाल लेंगे current को flow को निकाल लेंगे कर लेंगे ना भई यहाँ से हमने क्या निकाला resistance निकाला और यहाँ से हमारे पास potential difference है flow of current हमारे पास calculate हो जाएगा और यह current आ जाएगा हमारे पास क्या भई 40 mili ampere hydrogen gas electron is made up by the dipping of the platinum wire pH यहाँ पर NaOH कितनी दे रखी है oxidation potential हमें निकालना है जो कि 10x mili volt के form में है ठीक है पैटा अगर हम लोग oxidation के form में बात करें तो क्या लिखोगे h2 convert in form of twice of h positive plus 2 electron and factor 2 आ गया ठीक है यहाँ पर अगर हम लोग इसके reduction तो यह हमारे पास आ जाएगा e of h2 oblique h positive that is equal to 0 minus 0.0591 upon 2 log of h positive and concentration का square upon pressure of h2 pressure of h1 हो गया तो यहाँ पर आ गया e of h2 oblique h positive is equal to minus 0.0591 upon n upon n कितना था 2 log log of क्या भई h positive and concentration कितनी दे रखी है यहाँ पर हमारे पस pH कितना है 10th power minus pH है 10th तो यह concentration कितनी आ गई 10th power minus 10 का whole square ठीक है 2 से 2 cancel हो गया तो सीधे हमारे पास e of h2 oblique h positive कितना आ गया बेटा यहाँ आ गया minus का 0.0591 10 आगे आ जाएगा minus का तो यह plus हो जाएगा into क्या हो जाएगा 10 तो यह कितना आ जाएगा plus का 0.591 वोल्ट और यहाँ पर हमारे पास millivolt के terms में दे रखी evaluation तो इसको लिगद होगे तो यह कितना आ जाएगा by 10x तो x की value कितनी आ जाएगी बिटा x की value हमारे पास कितना आ जा कि ईएगा जाएगा 2.7 तो याएगा जाएगा ऊपस्ता है कितन femme कितना आ até जाईएगा गे उन रहएगा ।ाफ़ तो